प्रेरितों के कामों का वर्णन अध्याय एक हे थीफलिस, मैंने पहली पुस्तिका उन सब बातों के विशे में लिखी, जो येशु ने आरंभ में की और करता और सिखाता रहा। उस दिन तक जब वो उन प्रेरितों को जिनहें उसने चुना था, पवित्र आत्मा के द्वारा आज्या देकर उपर उठाया ना गया। उसने दुख उठाने के बाद बहुत से पक्के प्रमाणों से अपने आपको उने जीवित दिखाया और चालेस दिन तक वो उने दिखाई देता रहा। और परमेश्वर के राज्ये की बातें करता रहा और उनसे मिलकर उन्हें आज्ञा दी के सो उन्होंने इकठे होकर उससे पूछा कि ये प्रभू क्या तू इसी समय इस्राइल को राज्ये फेर देगा उसने उनसे कहा उन समयों या कालों को जानना जिनको पिता ने अपने ही अधिकार में रखा है तुम्हारा काम नहीं पनन्तु जब पवित्र आत्म तुम पर आएगा तब तुम सामर्थ पाओगे और यरुशलेम और सारे यहुद्या और सामरिया में और प्रिथ्वी की छोड तक मेरे गवा होंगे ये कहकर वो उनके देखते देखते उपर उठा लिया गया और बादल ने उसे उनकी आँखों में छिपा लिया और उसके जाते समय जब वे आकाश की ओर ताक रहे थे तो देखो दो पुरुश श्वेत वस्त्र पहने हुए उनके पास आखड़े हुए और कहने लगे तब वे जेतून नाम के पहाड से जो यरुशलिम के निकट एक सब्त के दिन की दूरी पर है यरुशलिम को लोटे जब वहाँ पहुँचे तो वे उस अटारी पर गए जहां पतरस और यूहना, याकूब और अंद्रियास, फिलिपुस और थोमा, बर्तुलमाई और मत्ती, हलफाई का पुत्र याकूब, शमोन, जेलोतेस और याकूब का पुत्र यहूदा रहते थे ये सब कई इस्त्रियों और येशु के माता मर्यम और उसके भाईयों के साथ एक चित होकर प्रार्थना में लगे रहे और उन्ही दिनों में, पतरस भाईयों के बीच में, जो एक सो व्यक्ती के लगभग इकठे थे, खड़ा होकर कहने लगा हे भाईयों, अवश्य था कि पवित्र शास्त्र का वो लेक पूरा हो, जो पवित्र आत्मा ने दाउत के मुक्ष से यहूदा के बिशे में, जो येशु को पकड़ने वानों का अगवा था, पहिले से कही थी क्योंके वो तो हम में गिना गया, और इस सिवाकाई में सहभागी हुआ, उसने अधर्म की कमाई से एक खेत मोल लिया, और सिर के बल गिरा, और उसका पेट फट गया, और उसकी सब अतनिया निकल पड़ी, और इस बात को यरोशलेम के सब रहने वाले जान गए, यहां तक क उस खेत का नाम उनकी भाशा में हकल दमा, अर्थात लोहू का खेत पड़ गया, क्योंके भजन सनहीता में लिखा है, कि उसका घर उजड़ जाए, और उसमें कोई न बसे, और उसका पद कोई दूसरा ले ले, इसलिए जितने दिन तक प्रभु येशु हमारे साथ आता जा अर्थात योहन्ना के बप्तिश्मा से लेकर उसके हमारे पास से उठाए जाने तक जो लोग बराबर हमारे साथ रहे, उचित है कि उनमें से एक व्यक्ति हमारे साथ उसके जी उठने का गवाह हो जाए तब उन्होंने दो को खड़ा किया, एक यूसुफ को जो बरसबा कहलाता है, जिसका उपनाम यूस्तुस है, दूसरा मतित्या को, और ये कहकर प्रार्थना की हे प्रभू, तू जो सब के मन जानता है, ये प्रगट कर कि इन दोनों में से तूने किसको चुना है, कि वो इस सेवकाई और पेरिदाई का पदले, जिसे यहुदा छोड़ कर अपने स्थान को गया तब उन्होंने उनकी बारे में चिठियां डाली, और चिठी मतित्या के नाम पर निकली, सो वो उन ग्यारे प्रेड़तों के साथ गिना गया अध्याय दो जहां वे बैठे थे, गूझ गया, और उन्हें आप किसी जीबें फटती हुई दिखाई दी, और उन्हें से हर एक पर आठहरी, और वे सब पवित्र आत्मा से भर गए और जिस प्रकार आत्मा ने उन्हें बोलने की सामर्थ दी, वे अन्य अन्य भाषा बोलने लगे और आकाश के नीचे की हर एक जाती में से भक्त यहूदी यरूशलेम में रहते थे जब वो शब्द हुआ, तो भीड लग गई और लोग घबरा गए, क्योंकि हर एक को यही सुनाई देता था कि यह मेरी ही भाषा में बोल रहे हैं और वे सब शकित और अचंबित होकर कहने लगे, देखो यह जो बोल रहे हैं, क्या सब गलीली नहीं, तो फिर क्यों हम में से हर एक अपने अपनी जन्म भूमी के भाषा सुनता है हम जो पार्थी और मेदी और इलामी लोग और मिसुपुतामिया और यहूदिया और कपदूकिया और पुंतुस और आशिया और फ्रूगिया और पंपभूलिया और मिसर और लिवीगूआ देश जो क्रेने के आसपास है इन सब देशों के रहने वाले और रोमी प्रमासी क्या यहूदी क्या यहूदी मत धरणा करने वाले क्रेती और अर्बी भी है, परंतु अपनी अपनी प्राशा में उनसे पर्मेश्वर के बड़े बड़े कामों की चर्चा सुनते हैं और वे सब चकित हुए और घबरा कर एक दूसरे से कहने लगे के ये क्या हुआ चाहता है परन्तु औरों ने ठठा करके कहा के वे तो नई मदिरा के नशे में है पत्रस उन ग्यारे के साथ खड़ा हुआ और उचे शब्द से कहने लगा के हे यहूदियों और हे यरुशलम के सब रहने वालों ये जान लो और कान लगा कर मेरी बातें सुनों जैसा तुम समझ रहे हो ये नशे में नहीं क्योंकि अभी तो पहर ही दिन चला है परन्तु ये वह बात है जो योएल भविश द्वक्तर के द्वारा कही गई है कि परमेश्वर कहता है कि अंत के दिनों में ऐसा होगा कि मैं अपना आत्मा सब मनुश्यों पर उंडे लूँगा और तुम्हारे बेटे और तुम्हारी बेटियां भविश्यवानी करेंगी और तुम्हारे जवान दर्शन देखेंगे और तुम्हारे पुर्निये स्वपन देखेंगे परन मैं अपने दासों और अपनी दासियों पर भी उन दिनों में अपने आत्मा में से उंडे लूँगा और वे खविश्यद्वानी करेंगे और मैं उपर आगाश में अध्भुत काम और नीचे धर्ती पर चिंध अर्थात लहू और आद और धुमे का बादल दिखाऊंगा प्रभु के महान और प्रसिध दिन के आने से पहले सूर्य अंधेरा और चांद लहू हो जाएगा और जो कोई प्रभु का नाम लेगा वही उध्धार पाएगा हे इसराइलियो ये बाते सुनो कि ये शुनासरी एक मनुशित था जिसका परमेश्वर की ओर से होने का प्रमान उन सामर्थ के कामों और आश्यर के कामों और चिन्नेों से प्रगठ है जो परमेश्वर ने तुम्हारे बीच उसके द्वारा कर दिखलाई जिसे तुम आप ही जानते हो उसी को जब वो परमेश्वर की ठहराई हुई मनसा और होनार के ग्यान के अनुसार पकड़वाया गया तो तुम ने अधर्मियों के हाथ से खुरूस पर चड़वा कर मार डाला परन्तु उसी को परमेश्वर ने मिर्ट्यू के बंदनों से छुड़ा कर जिलाया क्योंकि वो होनार था कि वो उसके वश में रहता क्योंकि दाउद उसके विशे में कहता है मैं प्रभु को सरवदा अपने सामने देखता रहा क्योंकि वो मेरी दाहिनी ओर है तांके मैं डिग न जाओं इसी कारण मेरा मन आनंद हुआ और मेरी जीव मगन हुई वरन मेरा शरीर भी आशा में बसा रहेगा क्योंकि तू मेरे प्राणों को अधो लोक में न छोड़ेगा और न अपने पवित्र जन को सडने ही देगा तूने मुझे जीवन का मार्ग बताया है तू मुझे अपने दर्शन के द्वारा आनंद से भर देगा हे भाईयो मैं उस कुलपती दावूद के विशे में तुमसे साहस के साथ कह सकता हूँ कि वो तुम मर गया और गाणा भी गया और उसकी कबर आज तक हमारे यहां वर्तमान है सो भविश्य द्वक्ता होकर और ये जानकर कि परमेश्वर ने मुझे शपत खाई है मैं तेरे वंच में से एक व्यक्ति को तेरे सिनहासर पर बिठाऊंगा उसने होलहार को पहिले ही देखकर मसी के जी उठने के विशे में भविश्य मानी की कि ना तो उसका प्राण अधोलोग में छोड़ा गया और ना उसकी देह सणने पाई इसी येशु को परमेश्वर ने जिलाया जिसके हम सब गवा हैं इस प्रकार परमेश्वर के दहिन हाथ से सर्वोच पद पाकर और पिता से वो पवित्र आत्मा प्राप्त करके जिसकी प्रतिग्या की गई थी उसने ये उंडेल दिया है कि जो तुम देखते हो और सुनते हो क्योंकि ताउद तो स्वर्ग पर नहीं चढ़ा परन्तु वे आप कहता है कि प्रभु ने मेरे प्रभु से कहा तब सुनने वालों के हिर्दे छिद गए और वे पत्रस और शेष प्रेडितों से पूछने लगे कि ये भाईयों हम क्या करें पत्रस ने उनसे कहा मन फिराओ और तुम में से हर एक अपने अपने पापों की क्षमा के लिए येशु मसी के नाम से बब्तिस्मा ले तो तुम पवित्र आत्मा का दान पाओगे क्योंकि ये प्रतिग्या तुम और तुम्हारी संतानों और उन सब दूर दूर के लोगों के लिए भी है जिनको प्रभू हमारा परमेश्वर अपने पास बुलाएगा उसने बहुत और बातों से भी गवाही दे दे कर समझाया कि अपने आपको इस तेहली जाती से बचाओ सो जिन्होंने उसका वचन ग्रहन किया उन्होंने वक्तिस्मा लिया और उसी दिन तीन हजार मनुश्यों के लगभग उनमें मिल गए और वे प्रेडितों से शिक्षा पाने और संगती रखने में और रोटी तोड़ने में और प्रार्थना करने में लवलीन रहे और सब लोगों पर भैचा गया और बहुत से अद्भुत काम और चिन्ह प्रेडितों के द्वारा प्रगट होते थी और वे सब विश्वास करने वाले इकठे रहते थे और उनकी सब वस्तुएं साजह की थी और अपनी अपनी संपत्ती और समान बेच बेच कर जैसी जिसकी आवशक्ता होती थी बांट दिया करते थे और वे प्रती दिन एक मन होकर मंदिर में इकठे होते थे और घर घर रोटी तोड़ते हुए आनंद और मन की सिधाई से भोजन किया करते थे और परमेश्वर की स्तुती करते थे और सब लोग उनसे प्रसन्न थे और जो उद्धार पाते थे उनको प्रभू प्रती दिन उनमें मिला देता था अध्याय तीन पत्रस और युहन्ना तीसरे पहर प्रार्थना के समय मंदिर में जा रहे थे और लोग एक जन्म के लंगडे को ला रहे थे जिसको वे प्रती दिन मंदिर के उस द्वार पर जो सुन्दर है बैठा देते थे कि वो मंदिर में जाने वालों से भीक मांगे जब उसने पत्रस और युहन्ना को मंदिर में जाते देखा तो उनसे भीक मांगे पत्रस ने युहन्ना के साथ उसकी ओर ध्यान से देख कर कहा हमारी ओर देख सो वो उनसे कुछ पाने की आशा रखते हुए उनकी ओर ताकने लगा तब पत्रस ने कहा चांदी और सोना तो मेरे पास है नहीं परन्तु जो मेरे पास है वो तुझे देता हूँ येशु मसी नासरी के नाम से चल पिर और उसने उसका दाहिना हाथ पकड़कर उसे उठाया और तुरंत उसके पाओं और टकनों में बल आ गया और वो उचल कर ख़ड़ा हो गया और चलने फिरने लगा और चलता और खूदता और परमेश्वर की स्तूति करता हुआ उनके साथ मन्दिर में गया सब लोगों ने उसे चलते फिरते और परमेश्वर की स्थुती करते देख कर उसको पहचान लिया कि ये वही है जो मंदिर के सुन्दर फाटक पर बैठ कर भीक मांगा करता था और उस घटना से जो उसके साथ हुई थी वे बहुत अचमभित और चकित हुए जब वो पत्रस और युहना को पकड़े हुए था तो सब लोग बहुत अचमभा करते हुए उस उसारे में जो सुलेमान का कहलाता है उनके पास दोड़े आए ये देखकर पत्रस ने लोगों से क है इस्राइलियों तुम इस मनुष्य पर क्यों अचमभा करते हो और हमारी और क्यों इस प्रकार देख रहे हो कि मानो हम ही ने अपनी सामर्थ है या भक्ती से इसे चलता फिरता कर दिया इबरहीम और इसाक और याकूब के परमेश्वर हमारे बाप दादों के परमेश्वर ने अपने सेवक येशु की महीमा की जिसे तुमने पकड़वा दिया और जब पीलातूस ने उसे छोड़ देने का विचार किया तब तुमने उसके सामने उसका इंकार किया तुमने उस पवित्र और धर्मी का इंकार किया और विनिती की के एक हत्यारे को तुम्हारे लिए छोड़ दिया जाए और तुमने जीवन के करता को मा डाला जिसे परमेश्वर ने मरे हो में से जिलाया और इस बात के हम गवा हैं और उसी के नाम ने उस विश्वास के द्वारा जो उसके नाम पर है इस मनुष्य को जिसे तुम देखते हो और जानते भी हो सामर्थ दी है और निश्चे उसी विश्वास ने जो उसके द्वारा है इसको तुम सब के सामने बिलकुल भला चंगा कर दिया है और अब हे भाईयो मैं जानता हूँ कि ये काम तुमने अज्ञानता से किया और वैसे ही तुम्हारे सरदारों ने भी किया परंतु जिन बातों को परमेश्वर ने भविश्व द्वक्ताओं के मुख से पहले ही बताया था कि उसका मसी दुख उठाएगा इन्हें उसने इस रीती से पूरी की इसलिए मन फराओ और लौटाओ कि तुम्हारे पाप को भेजे जो तुम्हारे लिए पहले ही ठराया गया है अवश्य है कि वो स्वर्ग में उस समय तक रहे जब तक कि वो सब बातों का सुधार ना कर ले जिसकी चर्चा परमेश्वर ने अपने पवित्र भविश्व द्वक्ताओं के मुख से की है जो जगत की उत्पत्ती से ह होते आएगा जैसा के मुसा ने कहा प्रभु परमेश्वर तुम्हारे भाईयों में से तुम्हारे लिए मुझ जैसा एक भविश्व द्वक्ता उठाएगा जो कुछ वो तुम से कहे उसकी सुनना परंतु प्रत्येक मनुश्य जो उस भविश्व द्वक्ता की ना सुने ल और सामुयल से लेकर इसके बाद वालों तक जितने भविश्य द्वक्ताओं ने बात कहीं, उन सब ने इन दिनों का संदेश दिया है। तुम भविश्य द्वक्ताओं की संतान और उस वाचा के भागी हो जो परमेश्वर ने तुम्हारे बाप दादों से बांधी। जब उसने इबराहीम से कहा कि तेरे वंच के द्वारा पृत्वी के सारे घराने आशीश पाएंगे। परमेश्वर ने अपने सेवक को उठा कर पहले तुम्हारे पास भेजा कि तुम्मे से हरेक को उसकी बुराईयों से फेर कर आशीश दे। अध्याय चार जब वे लोगों से ये कह रहे थे तो याजक और मंदिर के सरदार और सदू की उन पर चड़ाएं। क्योंकि वे बहुत क्रोधित हुए कि वे लोगों को सिखाते थे और येशु का उधारन दे दे कर मरे हुओं के जी उठने का परचार करते थे। और उन्होंने उन्हें पकड कर दूसरे दिन तक हवालात में रखा क्योंकि संध्या हो गई थी। परंतु वचन के सुनने वालों में से बहुतों ने विश्वास किया और उनकी गिनती पांच हजार पुरुशों के लगभग हो गई। दूसरे दिन ऐसा हुआ कि उनके सरदार और पुरनिये और शास्त्री और महायाजक हन्ना और कैफा और युहन्ना और सिकंदर और जितने महायाजक के घराने के थे यरुशले में इकठे हुए। और उन्हें बीच में खड़ा करके पूछने लगे के तुमने यह काम किस सामर से और किस नाम से किया है। तब पत्रस ने पवित्र आत्मा से परिपूरुण होकर उनसे कहा। हे लोगों के सरदारों और पुर्नियों इस दुर्बल मनुष्य के साथ जो भलाई की गई यदि आज हमसे उसके विशय में पूछताच की जाती है कि वो क्यों कर अच्छा हुआ। तो तुम सब और सारे इस्राईली लोग जान लें कि येशु मसी नासरी के नाम से जिसे तुमने कुरूस पर चढ़ाया और परमेश्वर ने मरे हुँँ में से जिलाया ये मनुष्य तुम्हारे सामने भला चंगा खड़ा है। ये वो ही पत्थर है जिसे तुम राज मिस्त्रियों ने तुठ जाना और वो कोने के सिरे का पत्थर हो गया। और किसी दूसरे के द्वारा उद्धार नहीं, क्योंकि स्वर्ग के नीचे मनुष्यों में और कोई दूसरा नाम नहीं दिया गया, जिसके द्वारा हम उद्धार पा सके। जब उन्होंने पत्रस और युहना का हयाव देखा और ये जाना कि ये आनपड़ा और साधारन मनुष्य हैं, तो अचमभा किया, फिर उनको पहचाना कि ये येशु के साथ रहे हैं, और उस मनुष्य को जो अच्छा था, उनके साथ खड़े देखकर वे विरोध में कुछ न कह सके, परंतु उन्हें सभा के बाहर जाने की आग्या देकर वे आपस में विचार करने लगे कि, हम इन मनुष्यों के साथ क्या करें, क्योंकि यरूशलेम के सब रहने वालों पर प्रकट है, कि इनके द्वारा एक प्रसिद्ध चिन्न दिखाया गया है, और हम उसका इंका और नहीं कर सकते, परंतु इसलिए कि ये बात लोगों में और अधिक फैलना जाए, हम उन्हें धमकाएं कि ये इस नाम से फिर किसी मनुष्य से बाते ना करें, तब उन्हें बुलाया और चितोनी देकर ये कहा, कि येशु के नाम से कुछ भी ना बोलना और ना सिखलाना, परंतु पत्रस और युहन्ना ने उनको उत्तर दिया कि तुम ही नियाय करो, कि क्या ये परमेश्वर के निकट भला है, कि हम परमेश्वर की बात से बढ़कर तुम्हारी बात मानें, क्योंकि ये तो हमसे हो ही नहीं सकता, कि जो हमने देखा और सुना, वो ना कहें। कारण सब लोग परमेश्वर के बढ़ाई करते थे, क्योंकि वो मनुष्य जिस पर ये चंगा करने का चिन्ने दिखाया गया था, चालीस वर्ष से अधिक आयू का था, वे छूट कर अपने साथियों के पास आये, और महायाजकों और पुर्णियों ने उनसे जो कुछ कहा उनको सुना दिया, ये सुनकर उन्होंने एक चित होकर उंचे शब्द से परमेश्वर से कहा, हे स्वामी, तु वही है जिसने स्वर्ग और पृत्वी और समुद्र और जो कुछ उनमें है बनाया, तुने पवित्र आत्मा के द्वारा अपने सेवक हमारे पिता दाउद के मुख से कहा, कि अन्य जातियों ने हुल्लर क्यों मचाया, और देश के लोगों ने क्यों व्यर पृत्वी के राजा खड़े हुए और हाकिम एक साथ इकठे हो गए, क्योंकि सच मुझ तेरे सेवक यीशु के विरोध में जिसे तूने अभिशेक किया, हेरो देश और पुन्तियुस पीला तुस भी अन्य जातियों और इस्राइलियों के साथ इस नगर में इकठे हुए, के जो कुछ पहले से तेरी सामर्थ और मती से ठहरा था वही करें, अब हे प्रभु उनकी धंकियों को देख और अपने दासों को ये वरदान दे, के तेरा वचन बड़े हियाव से सुनाएं, और चंगा करने के लिए तू अपना हाथ बढ़ा, के चिन्ह और अध्भुत काम तेरे पवित्र सेवक येशु के नाम से किये जाएं। प्रेरित बड़ी सामर्थ से प्रभु येशु के जी उठने की गभाई देते रहे, और उन सब पर बड़ा अनुक रह था, और उनमें कोई भी दरिद्र ना था, क्योंकि जिनके पास भूमी या घर थे, वे उनको बेच बेच कर बिकी हुई वस्तों का दाम लाते और उसे प्रेरितों के पाउं पर रखते थे, और जैसी जैसी जिसे आवशक्ता होती थी, उसके अनुसार हर एक को बांट दिया करते थे, और यूसुफ नाम कुप्रुस का एक लेवी था, जिसका नाम प्रेरितों ने बर्नबा अर्थात शान्ती का पुत्र रखा था, उसकी कुछ भूमी थी, जिसे उसने बेचा और दाम के रुपे लाकर प्रेरितों के पाउं पर रख दिये। भूमी बेची, और उसके दाम में से कुछ रख छोड़ी, और ये बात उसकी पत्नी भी जानती थी, और उसका एक भाग लाकर प्रेरितों के पाउं के आगे रख दिया, परन्तु पत्रस ने कहा, ए हनन्या, शैतान ने तेरे मन में ये बात क्यों डाली है कि तू पवित्रात्मा से जूट बोले और भूमी में से कुछ रख छोड़े, जब तक वो तेरे पास रही क्या तेरी ना थी, और जब भी गई तो क्या तेरे वश में ना थी, तूने ये बात अपने मन में क्यों व फिर जवानों ने उठकर उसकी अर्थी बनाई और बाहर ले जाकर गाड़ दिया, लगभग तीन घंटे के बाद उसकी पत्नी जो कुछ हुआ था ना जानकर भीतर आई, तब पत्रस ने उससे कहा, मुझे बता, क्या तुमने वो भूमी इतने ही में बेची थी? उसने कहा, हाँ, इतने में, पत्रस ने उससे कहा, ये क्या बात है, कि तुम दोनों ने प्रभु के आत्मा की परिक्षा के लिए एका किया? देख, तेरे पती के गाड़ने वाले द्वार ही पर खड़े हैं, औ जब वो तुरंत उसके पाउं पर गिरपड़ी और प्राण छोड़ दिये, जमानों ने भीतर आकर उसे मरा पाया, और बहार ले जाकर उसके पती के पास गाड़ दिये, और सारी कलीसिया पर और इन बातों के सब सुनने वालों पर बढ़ा भैच आ गया, प्रेरितों के जमानों मेंसे किसी को ये हयाब ना होता था कि उनमें जा मिले, तो भी लोग उनकी बढ़ाई करते थे, विश्वास करने वाले बहुतेरे पुरुष और स्त्रिया, प्रभू की कलीसिया में और भी अधिक आकर मिलते रहे, यहां तक की लोग बीमारों को सड़कों पर लाला कर खाटों और खटोलों पर लिटा देते थे कि पत्रस आए, तो उसकी छाया ही उनमें से किसी पर पढ़ जाए। बंदी ग्रह में बंद कर दिया, परंतु रात को प्रभू के एक स्वर्ग दूत ने बंदी ग्रह के द्वार खोल कर उन्हें बाहर लाकर कहा कि जाओ, मंदिर में खड़े होकर, इस जीवन की सब बातें लोगों को सुनाओ। वे ये सुनकर भोर होते ही मंदिर में जाकर उपदेश देने लगे। परंतु महायाजक और उसके साथियों ने आकर महासभा को और इसरालियों के सब पुरणियों को इकठे किया, और बंदी ग्रह में कहला भेजा कि उन्हें लाए। परंतु प्यादों ने वहाँ पहुचकर उन्हें बंदी ग्रह में ना पाया और लोटकर संदेश दिया के हमने बंदी ग्रह को बड़ी चौकसी से बंद किया हुआ और पहरे वालों को बहार द्वारों पर खड़े हुए पाया परंतु जब खोला तो भीतर कोई ना मिला जब मंदिर के सरदार और महायाजकों ने ये बातें सुनी तो उनके विशे में भारी चुन्ता में पड़ गे के ये क्या हुआ चाता है इतने में किसी ने आकर उन्हें बताया के देखो दिने तुमने बंदी ग्रह में बंद रखा था वे मनुष्य मंदिर में खड़े हुए लोगों को उपदेश दे रहे हैं तब सरदार प्यादों के साथ जाकर उन्हें ले आया परन्तु बर्बस नहीं क्योंकि वे लोगों से डरते थे कि उन्हें पत्थर बाना करें उन्होंने उन्हें फिर लाकर महा सभा के सामने खड़ा कर दिया और महा याजक ने उनसे पूछा क्या हमने तुम्हें चिता कर आग्या न दी थी कि तुम इस नाम से उपदेश न करना तो भी देखो तुमने सारे यरुशलम को अपने उपदेश से भर दिया है और उस व्यक्ति का लहू हमारी गर्दन पर लाना चाहते हो तब पत्रस और प्रेडितों ने उत्तर दिया कि मनुष्यों की आग्या से बढ़कर परमेश्वर की आग्या का पालन करना ही कर्तव्य कर्म है हमारे बाब दादाओं के परमेश्वर ने येशु को जिलाया जिसे दुमने कुरूस पर लटका कर मा डाला था उसी को परमेश्वर ने प्रभू और उधरक ठहरा कर अपने दाहिनी हाद से सर्वोच्च कर दिया कि वो इसरेलियों को मन फ्राओं की शक्ति और पापों की शमा प्रदान करें हम इन बातों के गवाँ हैं और पवित्र आत्मा भी जिसे परमेश्वर ने उन्हें दिया है जो उसकी आग्या मान दे ये सुनकर भी जल गए और उन्हें मार डालना चाहा परन्तु गमलियल नाम एक फरीसी ने जो वेवसापक और सब लोगों में माननी ये था न्याया ले में खड़े होकर प्रेरितों को थोड़ी देर के लिए बाहर कर देने की आग्या दी तब उसने कहा हे इस्राइलियो जो कुछ इन मनुष्यों से किया चाहते हो सोच समझ के करना क्योंकि इन दिनों से पहले थियुदास ये कहता हुआ उठा कि मैं भी कुछ हूँ और कोई चार सौव मनुष्य उसके साथ हो लिये परंतु वो मारा गया और जितने लोग उसे मानते थे सब तितर बितर हुए और मिट गए उसके बाद नाम लिखाई के दिनों में यहुदा गलीली उठा उसने कुछ लोग अपने और कर लिये वो भी नाश हो गया और जितने लोग उसे मानते थे सब तितर बितर हो गए इसलिए अब मैं तुमसे कहता हूँ इन मनुश्यों से दूर ही रहो और उनसे कुछ काम ना रखो क्योंकि यदि ये धर्म या काम मनुश्यों की ओर हो तुम मिट जाएगा परन्तु यदि परमेश्वर की ओर से है तो तुम उन्हें कदापी मिटा ना सकोगे कहीं ऐसा ना हो कि तुम परमेश्वर से भी लड़ने वाले ठैरो तब उन्होंने उसकी बात मान ली और प्रेडितों को बुला कर पिठवाया और ये आग्या दे कर छोड़ दिया कि कि येशु के नाम से फिर बाते ना करना वे इस बात से आनंदित होकर महासभा के सामने चले गए कि हम उसके नाम के लिए निरादर होने की योगे ठैरे और प्रती दिन मंदिर में और घर घर में उपदेश करने और इस बात का सुसमाचार सुनाने से कि येशु ही मसेई है ना रुके अध्याय छे उन दिनों में जब चेले बहुत होते जाते थे तो युनानी भाषा बोलने वाले इबरानियों पर कुड़कुडाने लगे कि प्रती दिन की सेवकाई में हमारी विद्वाओं की सुधी नहीं ली जाती तब उन बारहे चेलों की मंडली को अपने पास बुला कर कहा ये ठीक नहीं कि हम परमेश्वर का वचन छोड़कर खिलाने पिलाने की सेवा में रहें इसलिए हे भाईयों अपने में से साथ सुनाम पुरुशों को जो पवित्र आत्मा और बुद्धी से परिपूर्ण हो चुन लो कि हम उन्हें इस काम पर ठहरा दे परंतु हम तो प्रार्थना में और बचन की सेवा में लगे रहेंगे ये बात सारी मंडली को अच्छी लगी और उन्होंने सिफनुस नाम एक पुरुश को जो विश्वास और पवित्र आत्मा से परिपूरुण था और फिलिपुस प्रुखुरुस नीका नोर तीमोन परमिनास और आन्ता की वाला नीकुलाउस को जो यहुदी मत में आ गया था चुन लिया इन्हें प्रेड़तों के सामने खड़ा किया और उन्होंने प्रार्थन करके उन पर हात रखे। परमेश्वर का वचन फैलता गया और यरुशले में चेलों की गिंती बहुत बढ़ती गई। याजकों का एक बड़ा समाज भी इस मत के आधीन हो गया। सिफनुस अनुग्रह और सामर्थे से परिपूरुन होकर लोगों में बड़े बड़े अद्भुत काम और चिन्ह दिखाया करता था। तब उस अराधनाले में से जो लिबर्तीनों की कहलाती थी और कुरेनी और सिकंद्रिया और किल्किया और एशिया की लोगों में कई एक उठकर सिफनुस से वाद विबाद करने लगे। परंतु उस ज्ञान और उस आत्मा का जिससे वो बातें करता था वे सामना ना कर सके। इस पर उन्होंने कई लोगों को उभारा जो कहने लगे के हमने इसको मूसा और परमेश्वर के विरोध में निंदा की बाते करते सुना है। और लोगों और प्राचीनों और शास्त्रियों को भढ़का कर चड़ाए और उसे पकड़ कर महासभा में ले गए और जूटे घवा खड़ेगी जिन्होंने कहा कि ये मनुष्य इस पवित्र स्थान और व्यवस्था के विरोध में बोलना नहीं छोड़ता। क्योंकि हमने उसे ये कहते सुना है कि यही ईशू नासरी इस जगा को था देगा और उन रीतों को बदल डालेगा जो मूसा ने हमें सौपी हैं। तब सब लोगों ने जो सभा में बैठे थे उसकी ओर ताक कर उसका मुखडा स्वर्ग दूद का सा देखा। अध्याय साथ तब महायाजक ने पूछा क्या ये बाते यो ही हैं। उसने कहा हे भाईयो और पित्रो सुनो हमारा पिता इब्राहीम हारान में बसने से पहले जब मिसु पुतामिया में था तो तेजो मय परमेश्वर ने उसे दर्शन दिया और उससे कहा कि तु अपने देश और अपने कुटुम्ब से निकल कर उस देश में चला जा जिसे मैं तुझे दिखाऊंगा तब वो कसदियों के देश से निकल कर हारान में जा बसा और उसके पिता के मृत्यु के बाद परमेश्वर ने उसको वहां से इस देश में लाकर बसाया जिसमें अब तुम बसते हो और उसको कुछ मीरास बरन पैर रखने भर की भी उसमें जगाए ना दी परन तुप्रतिग्या की कि मैं ये देश तेरे बाद तेरे वन्ष के हाथ कर दूँगा यद्य पि उस समय उसके कोई पुत्र भी न था और परमेश्वर ने यो कहा कि तेरी संतान के लोग पराए देश में परदेशी होंगे और वे उन्हें दास बनाएंगे और चार सौ वर्ष तक दुख देंगे फिर परमेश्वर ने कहा जिस जाती के वे दास होंगे उसको मैं दंड दूँगा और इसके बाद वे निकल कर इसी जगह मेरी सेवा करेंगे और उसने उससे खतने की वाचा बांधी और इसी दशा में इसहाग उससे उत्पन हुआ और आठ में दिन उसका खतना किया गया और इसहाग से याकूब और याकूब से बारह कुलपती उत्पन हुए कुलपतियों ने यूसुफ से डाह करके उसे मिस्र देश जाने वालों के हाथ बेचा परन्तु परमेश्वर उसके साथ था और उसे उसके सब कलेशों से छुड़ा कर मिस्र के राजा फिरॉन के आगे अनुग्रह और बुध्धि दी और उसने उसे मिस्र पर और अपने सारे घर पर हाकिम ठहराया तब मिस्र और कनान के सारे देश में अकाल पड़ा जिससे भारी कलेश हुआ और हमारे बाप दादों को अन नहीं मिलता था परन्तु याकूब ने ये सुनकर के मिस्र में अनाज है हमारे बाप दादों को पहली बार भेजा और दूसरी बार यूसुफ अपने भाईयों पर प्रकट हो गया और यूसुफ की जाती फिरौन को मालूम हो गई तब यूसुफ ने अपने पिता याकूब और अपने सारे कुटुम्ब को जो 75 व्यक्ति थे बुला भेजा तब याकूब मिस्र में गया और वहां वो और हमारे बाप दादे मर गए और वे शिकिम में पहुँचाए जाकर उस कब्र में रखे गए जिसे इबराहीम ने चांदी दे कर शिकिम में हमोर की संतान से मोल लिया था परन्तु जब उस प्रतिग्या के पूरे होने का समय निकट आया जो परमेश्वर ने इबराहीम से की थी तो मिस्र में वे लोग बढ़ गए जब तक के मिस्र में दूसरा राजा न हुआ जो यूसुफ को नहीं जानता था वे बहुत हो गए उसने हमारी जाती से चतुराई करके हमारे बाप दादों के साथ यहां तक दुर्व्यवहार किया के उन्हें अपने बालकों को फेक देना पड़ा के वे जीवित न रहें उस समय मूसा उत्पन हुआ जो बहुत ही सुन्दर था वो तीन महीने तक अपने पिता के घर में पाला गया परन्तु जब भेक दिया गया तो फिरौन की बेटी ने उसे उठा लिया और अपना पुत्र करके पाला मूसा को मिस्रियों की सारी विद्या पढ़ाई गई और वो बातों और कामों में सामर्थी था जब वो चालीस वर्ष का हुआ तो उसके मन में आया कि मैं अपने इस्राइली भाईयों से भेट करूँ उसने एक व्यक्ति पर अन्याय होते देख कर उसे बचाया और मिस्री को मार कर सताय हुए का पल्टा लिया उसने सोचा के मेरे भाई समझेंगे के परमेश्वर मेरे हाथों से उनका उद्धार करेगा परन तु उन्होंने ना समझा दूसरे दिन जब ये आपस में लड़ रहे थे तो वो वहां आ निकला और ये कहके उन्हें मेल करने के लिए समझाया के हे पुर्शो तुम तो भाई भाई हो एक दूसरे पर क्यों अन्याय करते हो परन तु जो अपने पडोसी पर अन्याय कर रहा था उसने उसे ये कहकर हटा दिया के तुझे किसने हम पर हाकिम और न्यायी ठहराया है क्या जिस रीती से तुने कल मिस्री को मार डाला, मुझे भी मार डालना चाहता है। ये बात सुनकर मुसा भागा और मिद्यान देश में परदेशी होकर रहने लगा और वहां उसके दो पुत्र उत्पन हुए। जब पूरे चालीस वर्ष बीत गए, तो एक स्वर्ग दूत्र ने सीनई पहाड के जंगल में उसे जलती हुई जाडी की ज्वाला में दर्शन दिया। मुसा ने उस दर्शन को देखकर अचमभा किया। जब देखने के लिए वो पास गया, तो प्रभु का ये शब्द हुआ कि मैं तेरे बाप दादों, इब्राहीम, इसहाक और याकूब का परमेश्वर हूँ। ये सुन मुसा कांप उठा, यहां तक कि उसे देखने का हियाव न रहा। तब प्रभु ने उससे कहा, अपने पावों से जूती उतार ले, क्योंकि जिस जगह तु खड़ा है, वो पवित्र भूमी है। मैंने सच मुच अपने लोगों की, जो मिस्र में हैं, दुर्दशा देखी है। उनकी आह और उनका रोना सुन लिया है, इसलिए उन्हें छुडाने के लिए उत्रा हूँ। अब आ, मैं तुझे मिस्र में भेजूंगा। जिस मूसा को उन्होंने ये कहकर नकारा था, कि तुझे किसने हम पर हाकिम और न्याई ठहराया है, उसी को परमेश्वर ने हाकिम और छुडाने वाला ठहरा कर, उस स्वर्ग दूत के द्वारा, जिसने उसे जाडी में दर्शन दिया था, भेजा। यही व्यक्ति मिस्र और लाल समुद्र और जंगल में चालीस वर्ष तक अद्भुत काम और चिन्ह दिखा दिखा कर उन्हें निकाल लाया, ये वही मूसा है, जिसने इस्राइलियों से कहा, कि परमेश्वर तुम्हारे भाईयों में से, तुम्हारे लिए मुझ सा एक भवि इश्य द्वक्ता उठाएगा, ये वही है जिसने जंगल में कलीसिया के बीच उस स्वर्ग दूत के साथ सीनई पहाड पर उससे बातीं की और हमारे बाप दादों के साथ था, उसी को जीवित वचन मिले के वो हम तक पहुँचाए, परन तु हमारे बाप दादों ने उसकी मानना ना चाहा, वरन उसे हटा कर अपने मन मिस्र की ओर फेरे, और हारून से कहा, हमारे लिए ऐसे देवता बना, जो हमारे आगे आगे चले, क्योंकि ये मूसा जो हमें मिस्र देश से निकाल लाया, हम नहीं जानते उसे क्या हुआ, उन दिनों में उन्होंने एक बना कर उसकी मूरत के आगे बली चड़ाया, और अपने हाथों के कामों में मगन होने लगे। देवता के तारे को लिए फिरते थे, अर्थात उन आकारों को जिन्हें तुमने दंडवत करने के लिए बनाया था, मैं तुम्हें बाबुल के परे ले जाकर बसाऊंगा। साक्षी का तंबु जंगल में हमारे बाप दादों के बीच में था, जैसा उसने ठहराया, जिसने मूसा से कहा, कि जो आकर तुने देखा है, उसके अनुसार इसे बना। उसी तंबु को हमारे बाप दादे पूर्वकाल से पाकर यहोशू के साथ यहां ले आए, जिस समय के उन्होंने उन अन्य जातियों का अधिकार पाया, जिनहें परमेश्वर ने हमारे बाप दादों के सामने से निकाल दिया, और वो दाउद के समय तक रहा, उस पर रह किया, सो उसने बिंती की कि मैं याकूब के परमेश्वर के लिए निवा स्थान ठहराऊं, परन्तु सुलैमान ने उसके लिए घर बनाया, परन्तु परम प्रधान हाथ के बनाए घरों में नहीं रहता, जैसा कि भविश्य द्वक्ता ने कहा कि प्रभू कहता है, स्वर्ध मेरा सिंहासन और प्रित्वी मेरे पावों तले की पीड़ी है, मेरे लिए तुम किस प्रकार का घर बनाओगे, मेरे विश्राम का कौन सा स्थान होगा, क्या ये सब वस्तु में मेरे हाथ की बनाई नहीं? हे हठीले और मन और कान के खतना रहित लोगों, तुम सदा पवित्र आत्मा का सामना करते हो, जैसा तुम्हारे बाप दादे करते थे, वैसे ही तुम भी करते हो, भविश्य द्वक्ताओं में से किसको तुम्हारे बाप दादोंने नहीं सताया, उन्होंने उस धर्मी के पूर्वकाल से संदेश देने वालों को मार डाला, अब तुम भी उसके पकड़वाने वाले और मार डालने वाले हुए, तुमने स्वर्ग दूतों के द्वारा ठहराई हुई व्यवस्था तो पाई, परन्तु उसका पालन नहीं किया। की महिमा को और घूशु को परमेश्वर की दाहिनी ओर खड़ा देखकर खा, देखो मैं स्वर्ग को खुला हुआ और मनश्य के पुत्र को परमेश्वर की दाहिनी ओर खड़ा हुआ देखता हूँ। के पास उतार रहे और वे स्टिफनुस को पत्थरबा करते रहे और वो ये कहकर प्राथ्या करता रहा कि और ये कहकर सो गया शाओल उसके वद में सहमत था अध्याय आठ उसी दिन यरुशलेम की कलीसिया पर बड़ा उपत्दरब होने लगा और प्रेरितों को छोड़ सब के सब यहूदिया और सामरिया देशों में तितर बितर हो गए और भक्तों ने स्तिफनुस को कब्र में रखा और उसके लिए बड़ा विलाप किया शाओल कलीमिया को उजाड रहा था वो घर घर घुसकर पुरुशों और इस्त्रियों को घसीट घसीट कर बंदिग्रह में डालता था जो तितर बितर हुए थे वेसु समाचार सुनाते हुए फिरे फिलिपुस सामरिया नगर में जाकर लोगों में मसीह का प्रचार करने लगा जो बातें फिलिपुस ने कही उन्हें लोगोंने सुनकर और जो चिन्ध वो दिखाता था उन्हें देख देख कर एक चित होकर मन लगाया क्योंकि बहुतों मेंसे अशुद आत्माएं बड़े शब्द से चिल्लाती हुई निकल गई और बहुत से जोले के मारे हुए और लंगडे भी अच्छे किये गए उस नगर में बड़ा आनंद हुआ इससे पहले उस नगर में शमोन नाम एक मनुष्य था जो टोना करके सामरिया के लोगों को चकित करता और अपने आपको कोई बड़ा पुरुष बताता था सब छोटे से बड़े तक उसे मान कर कहते थे कि ये मनुष्य परमेश्वर की वो शक्ती है उसने बहुत दिनों से उन्हें अपने टोने के कामों से चकित कर रखा था इसलिए वे उसको बहुत मानते थे परंतु जब उन्होंने फिलिपुस की प्रतीती की जो परमेश्वर के राज्ये और येश्व के नाम का सुसमाचार सुनाता था तो लोग क्या पुरुष क्या इस्त्री बबतिस्मा लेने लगे तब शमोन ने आप भी प्रतीती की और बप्तिस्मा लेकर वो फिलिप उसके साथ रहने लगा और चिन्ह और बड़े-बड़े सामर्थ के काम होते देखकर चकित होता था जब प्रेडितों ने जो यरुशले में थे सुना के सामरियों ने परमेश्वर का वचन मान लिया है तो पतरस और युहन्ना को उनके पास भेजा और उन्होंने जाकर उनके लिए प्रार्थना की कि पवित्र आत्माएं पाए क्योंकि वो अब तक उनमें से किसी पर ना उत्र था उन्होंने तो केवल प्रभु यीशु के नाम में बप्तिस्मा लिया था तब उन्होंने उन पर हात रखे और उन्होंने पवित्र आत्मा पाया जब शमोन ने देखा कि प्रेडितों के हात रखने से पवित्र आत्मा दिया जाता है तो उनके पास रुपे लाकर कहा ये तेरे रुपे तेरे साथ नाश हूँ, क्योंकि तुने परमेश्वर का दान रुपियों से मोल लेने का विचार किया है। शमोन ने उत्तर दिया कि तुम मेरे लिए प्रभु से प्रातना करो कि जो बाते तुमने कहीं उनमें से कोई मुझ पर ना पड़े। तो उसमार पर जा, जो येरुश्रम से अज्जा को जाता है और जंगल में है। वो उठकर चल दिया और देखो कूश देश का एक मनुश्य आ रहा था जो खोजा था और कूशियों की राने कंदाके का मंत्री और खजान ची था। वो भजन करने को यरुशले माया था। वो अपने रत पर बैठा हुआ था। और यशाया भविश्य दुखता की पुस्तक पढ़ता हुआ लोटा जा रहा था। तू जो पढ़ रहा है क्या उसे समझता भी है। उसने कहा जब तक कोई मुझे ना समझा है तो मैं क्यों कर समझू। और उसने फिलिपुस से विनती की के चड़कर मेरे पास बैठ। पवित्र शास्त्र का जो अध्याय वो बढ़ रहा था। वो ये था कि वो भेड की नाई वद होने को पहुँचाया गया। और जैसा मेमना अपने उन कतरने वालों के सामने चुपचाप रहता है। वैसे ही उसने भी अपना मूँ ना खोला। उसकी दीनता में उसका न्याय होने नहीं पाया। और उसके समय के लोगों का वर्णन कौन करेगा क्योंकि बृत्वी से उसका प्रान उठाया जाता है। इस पर खोजे ने फिलिपुस से पूछा है। मैं तुझसे बिनती करता हूँ। यह बता कि भवश्य दक्ता यह किस के विशय में कहता है। अपने यह किसी दूसरे के विशय में। तब फिलिपुस ने अपना मूँ खोला और इसी शाष्त्र से आरंभ करके उसे यीशु का सुसमाचार सुनाये। मार्ग में चलते चलते वे किसी जंगल में पहुँचे। तब खोजे ने कहा। देख यहां जल है अपकिसमा लेने में क्या रोक है। फिलिपुस ने कहा। यदि तू सारे मन से विश्वास करता है तो हो सकता है। उसने उत्तर दिया। मैं विश्वास करता हूँ कि यश्व मसी प्रमेश्व का पुत्र है। तब उसने रत खड़ा करने की आगया दी। और फिलिपुस और खोजा दोनों जल में उतर पड़े। और उसने उसे बकिसमा दिया। जब वे जलमे से निकल कर उपर आये। तो प्रभु का आत्मा फिलिपुस को उठा के ले गया। सो खोजे ने उसे फिर न देखा। और वो आनंद करता हुआ अपने मार्ग चला गया। और फिलिपुस अश्दोद में आ निकला। और जब तक केसरिया में ना पहुँचा, तब तक नगर नगर सुसमाचार सुनाता गया। अध्याय नौ और शाउल जो अब तक प्रभू के चेलों को धमकाने और घात करने की धुन में था, महायाजक के पास गया। उसने दमिश्क के अराधनालेओं के नाम पर इस अभिप्राय की चिठियां मांगी कि क्या पुरुष, क्या इस्त्री, जिन्हें वो इस पंथ पर पाए, उन्हें बांद कर यरुशले में ले आये। चलते चलते जब वो दमिश्क के निकट पहुँचा, तो एका एक आकाश से उसके चारों और जोती चमकी। वो भूमी पर गिर पड़ा, और उसने ये शब्द सुना, उसने पूछा, ए प्रभु, तु कौन है, उसने कहा, मैं यूशु, जिसे तु सदाता है, पर तु अब उठकर नगर में जा, और जो तुझे करना है, वो तुझसे कहा जाएगा। जो मनुश्य उसके साथ थे, वे चुपचाप रह गए, क्योंकि शब्द तो सुनते थे, परन्तु किसी को देखते ना थे, तब शावल भूमी पर से उठा, परन्तु जब आँखें खोली, तो उसे कुछ दिखाई न दिया, और वे उसका हाथ पकड़के दमिश्क में ले देला था, उससे प्रभू ने दशन में कहा, हे हनन्या, उसने कहा, हाँ प्रभू, तब प्रभू ने उससे कहा, उठकर उस गली में जाओ, जो सीधी कहलाती है, और यहूदा के घर में, शावल नाम, एक तारसी को पूच दे, क्योंकि देख, वो प्रार्थना कर रहा है, और उसने हनन्या नाम एक पुरुष को भीतर आ दे, और अपने हूपर हाथ रखते देखा है, ताकि फिर से द्रिश्टी पारे, हनन्याय ने उत्तर दिया कि, हे प्रभू, मैंने इस मनुष्य के विशे में बहुतों से सुना है, कि इसने येरुशलम में तेरे पवित्र लोगों के साथ बड़ी बड़ी बुराईयां की है, और यहां भी इसको महायाजकों की ओर से अधिकार मिला है, कि जो लोग तेरा नाम लेते हैं, उन सब को बांध ले। परंतु प्रभू ने उससे कहा कि, तू चला जाओ, क्योंकि ये तो अन्य जातियों और राजाओं और इस्राइलियों के सामने, मेरा नाम प्रकट करने के लिए, मेरा चुना हुआ पात्र है, और मैं उसे बताऊंगा, कि मेरे नाम के लिए, उसे कैसा कैसा दुख उठाना पड़ेगा। तब हनन्य याय उठकर उस घर में गया, और उस पर अपना हाथ रखकर कहा, हे भाई शाओल, प्रभूब अर्थात यिशू, जो उस रास्ते में जिससे तू आया, तुझे दिखाई दिया था, उसी ने मुझे भेजा है कि तू फिर द्रिश्टी पाए, और पवित्र आत्म से परिपूर्ण हो जाए, और तुरंद उसकी आखों से छिलके से गिरे, और वो देखने लगा, और उठकर वक्तिस्मा लिया, फिर भोजन करके बल पाया, वो कई दिन उन चेलों के साथ रहा, जो दमिश्क में थे, और वो तुरंद अराधना लेव में यिशू का प्रचा नहीं है, जो यरिशले में उन्हें जिस नाम को लेते थे, नाश करता था, और यहां भी इसलिए आया था, कि उन्हें बान कर महायाचकों के पास ले जाए, परंतु शाओल और भी सामर्थी होता गया, और इस बात का प्रमान देकर, कि मसी यही है, दमिश्क के रहने वाले यहुदियों का मुबंद करता रहा, जब बहुत दिन बीत गए, तो यहुदियों ने मिलकर उसके मार डालने की युक्ति निकाले, परंतु उनकी युक्ति शाओल को मालूम हो गई, वे तो उसके मार डालने के लिए रात दिन फाटकों पर लगे रहे थे, परंतु रात को उसके चेलों ने उसे लेकर टोकरे में बैठाया और शहर पनाब पर से लटका कर उतार दिया। यरुशले में पहुँचकर उसने चेलों के साथ मिल जाने का उपाय किया। वे सब उससे डरते थे, क्योंकि उनको प्रतीत ना होती थी कि वो भी चेला है। परंतु बर्नबा ने उसे अपने साथ प्रेड़तों के पास ले जाकर उनसे कहा कि इसने किस रिती से मार्ग में प्रभू को देखा और उसने इससे बातें की। फिर दमश्क में इसने कैसे हयाव से येशु के नाम से प्रचार किया। वो उनके साथ यरुशले में आता जाता रहा। वो निधड़क होकर प्रभू के नाम से प्रचार करता था। और युनानी भाषा बोलने वाले यहूदियों के साथ बाचीत और बाद विबाद करता था। परंतु वे उसके मार डालने का यतन करने लगे। ये जानकर भाई उसे केसरिया में ले आए और तरसुस को भेज दिया। सो सारे यहूदिया और गलील और सामरिया में कलीसिया को चैन मिला और उसकी उन्नती होती गई। और वो प्रभु के भै और पवित्र आत्मा की शान्ती में चलती और बढ़ती जाती थी। और ऐसा हुआ कि पतरस हर जगे फिरता हुआ उन पवित्र लोगों के पास भी पहुँचा जो लुद्दा में रहते थे। वहां उसे एनियास नाम जोले का मारा हुआ एक मनुष्य मिला, जो आठ वर्ष से खाट पर पड़ा था। पतरस ने उससे कहा, हे एनियास, येशु मसी तुझे चंगा करता है, उठ अपना विछोना ठीक कर, तब वो तुरंग उठ खड़ा हुआ। और लुद्दा और शारोन के सब रहने वाले उसे देखकर प्रभू की ओर फिरे। याफा में तबीता, अर्थाद, दोरकास, नाम, एक विश्वासनी रहती थी। वो बहुतरे भले-भले काम और दान किया करती थी। उन्ही दिनों में वो बिमार होकर मर गई और उन्होंने उसे नहलाकर अटारी पर रख दिया। और इसलिए कि लुद्दा याफा के निकट था। चेलों ने ये सुनकर कि पत्रस वहाँ है, दो मनुश्य भेजकर उससे बिनती की कि हमारे पास आने में देर ना कर। तब पत्रस उठकर उनके साथ हो लिए। और जब पहुँच गया, तो वे उसे उस अटारी पर ले गए। और सब विद्वाएं रोती हुई, उसके पास आखडी हुई। और जो कुर्ते और कपडे दोरकास ने उनके साथ रहते हुए बनाये थे, दिखाने लगी। तब पत्रस ने सब को बाहर कर दिया, और घुटने टेकर प्रार्थना की। और लोत की। और देखकर कहा, हे तबीता, उठ। तब उसने अपने आँखे कोल दी। और पत्रस को देखकर उठ बैठी। उसने हाथ देखकर उसे उठाये। और पवित्र लोगों और विद्वाओं को बुलाकर उसे जीवित और जागरित दिखा दिया। ये बात सौरी याफा में फैल गई। और बहुत देरों ने प्रभू पर विश्वास किया। और पत्रस यापा में शमोन नाम किसी चमडे का धंदा करने वाले के यहां बहुत दिन तक रहा। अध्याय दस केसरिया में कुर्नेलियूस नाम एक मनुश्य था, जो इत्याली यानी नाम पल्टन का सुबेदार था, वो भग्त था, और अपने सारे घराने समेथ परमेश्वर से डरता था, और यहुदी लोगों को बहुत दान देता, और बराबर परमेश्वर से प्रार्थना करता था उसने दिन के तीसरे पहर के निकट, दर्शन में स्पष्ट रूप से देखा, कि परमेश्वर का एक स्वर्ग दूद उसके पास भीतर आकर कहता है, हे कुर्नेलियूस उसने उसे ध्यान से देखा और ड़कर कहा, हे प्रभू क्या है उसने उससे कहा, तेरी प्रात्नाई और तेरे दान स्मर्ण के लिए परमेश्वर के सामने पहुचे हैं, अब याफा में मनुष्य भीच कर शौमौन को जो पत्रस कहलाता है बुलवाले, वो शौमौन चम्डे की धंदा करने वाले की यहां पहुन, जिसका घर समुंदर के किनारे में, जो उसके पास उपिस्तित रहा करते थे, उनमें से एक भक्त सिपाई को बुलाया और उन्हें सब बातें बता कर याफा को भेजा। दूसरे दिन जब वे चलते चलते नगर के पास पहुँचे, तो दो पहर के निकट पत्रस कोठे पर प्रार्थना करने चड़ा। उसे भूख लगी और वो कुछ खाना चाहता था। परंतु जब वे तयार कर रहे थे, तो वो बेसुध हो गया। उसने देखा के आकाश खुल गया और एक पात्र पड़ी चादर के समान चारों कोनों से लटकता हुआ प्रित्वी की ओर उतर रहा है। उसमें प्रित्वी के सब प्रकार के चौपाए और रेंगने वाले जन्तु और आकाश के पक्षी थे। उसे एक ऐसा शब्द सुनाई दिया कि पत्रस ने कहा नहीं प्रभू कदापी नहीं क्योंकि मैंने कभी कोई आपवित्र या अशुद वस्तु नहीं खाई है। फिर दूसरी बार उसे शब्द सुनाई दिया कि जो कुछ परमिश्वर ने शुद्ध ठहराया है उसे तू अशुद्ध मत कह। तीन बार ऐसा ही हुआ तब तुरंत वो पात्र आकाश पर उठा लिया गया जब पत्रस अपने मन में दुविधा कर रहा था कि ये दर्शन जो मैंने देखा क्या है तो देखो वे मनुश्य जिन्हें कुर्नेलियस ने भेजा था शमोन के घर का पता लगा कर देवडी पर आ पत्रस तो उस दर्शन पर सोची रहा था कि आत्मा ने उससे कहा तब पत्रस ने उतर कर उन मनुश्यों से कहा देखो जिसकी खोश तुम कर रहे हो वो मैं ही हूँ. तुमहारे आने का क्या कारण है? उन्होंने कहा कुर्नेलियू सुवेदार जो धर्मी और परमेश्वर से डरने वाला और सारी यहूदी जाती में सुनामी मनुश्य है उसने एक पवित्र स्वर्गदूत से ये चितावनी पाई है कि तुझे अपने घर बुलाकर तुझसे वचन सुने तब उसने उन्हें भीतर बुलाकर उनकी पहुनाई की और दूसरे दिन वो उनके साथ गया और याफा के भाईयों में से कई उसके साथ हो लिये दूसरे दिन वे केसरिया में पहुँचे और कुर्नेलियूस अपने कुटंबियों और प्रियमित्रों को इकठे करके उनकी रहा था तो कुर्नेलियूस ने उससे भेट की और पावों पढ़के प्रणाम किया परंतु पत्रस ने उससे उठा कर कहा खड़ा हो मैं भी तो मनुष्य हूँ और उसके साथ बाचीत करता हुआ भीतर गया और बहुत से लोगों को इकठे देखकर उनसे कहा तुम जानते हो कि अन्य जाती की संगती करना या उसके यहाँ जाना यहूदी के लिए अधर्म है परंतु परमेश्वर ने मुझे बताया है कि किसी मनुष्य को पवित्र या अशुध न कहूँ इसलिए मैं जब बुलाया गया तो बिना कुछ कहे चला आया हूँ अब मैं पूछता हूँ क कि मुझे किस काम के लिए बुलाया गया है कुरनेलियूस ने कहा कि इस घड़ी पूरे चार दिन हुए कि मैं अपने घर में तीसरे पहर को प्रार्थना कर रहा था कि देखो एक पुरुष चमखीला वस्त्र पहने हुए मेरे सामने आखडा हुआ और कहने लगा हे कुरनेलि तेरी प्रार्थना सुन ली गई और तेरे दान परमेश्वर के सामने स्मरण किये गए हैं इसलिए किसी को याफा भेज कर शमौन को जो पतरस कहलाता है बुला वो समुद्र के किनारे शमौन चमडे के धंदा करने वाले के घर में पाहुन है तब मैंने तुरंद तेरे पास लोग भेजे और तुने भला किया जो आ गया अब हम सब यहां परमेश्वर के सामने हैं कि जो कुछ परमेश्वर ने तुझ से कहा है उसे सुने तब पतरस ने मूँ खोल कर कहा अब मुझे निश्चे हुआ कि परमेश्वर किसी का पक्ष नहीं करता वरन हर जाती में जो उ थर्म के काम करता है वे उसे भाता है उसने इस्राइलियों के पास बचन भेजा और उसने येश्व मसीह के द्वारा जो सबका प्रभू है उन्हें शांती का सूसमचार सुनाया वो बात तुम जानते हो जो युहन्ना के बप्तिस्मा के प्रचार के बाद गलील से आरंभ हो कर सारे यहूदा में फैल गई कि परमेश्वर ने किस रीती से येश्व को पवितर आत्मा और सामर्च से अभिषेक किया वो भलाई करता और सब को जो शैतान के सताय हुए थे अच्छा करता फिरा क्योंके परमेश्वर उसके साथ था और हम उन सब कामों के गवां हैं जो उन्होंने यहूदिया के देश और यरुशलम में भी किये और उन्होंने उसे काट पर लटका कर माँ डाला। उसको परमेश्वर ने तीसरे दिन जिलाया और प्रकट भी कर दिया है। सब लोगों को नहीं वरन उन गवाहों को जिन्हें परमेश्वर ने पहले से चुन लिया था। अर्थात हमको जिन्होंने उसके मरहों में से जी उठने के बाद उसके साथ खाया पिया। और उसने हमें आग्या दी कि लोगों में प्रचार करें और गवाही दें कि वो वो ही है जिसे परमेश्वर ने जीवतों और मरे हुऊं का नियाई ठहराया है। उसकी सब भविश्व दोक्ता गवाही देते हैं कि जो कोई उस पर विश्वास करेगा उसको उसके नाम के द्वारा पापों की शमा मिलेगी। की बढ़ाई करते सुना। इस पर पत्रस ने कहा क्या कोई जल की रोक कर सकता है कि ये बब्दिस्मा न पाए। जिन्होंने हमारी नई पवित्र आत्मा पाया है। और उसने आग्या दी कि उन्हें येशु मसी के नाम में बब्दिस्मा दिया जाए। तब उन्होंने उससे विनती की कि कुछ दिन हमारे साथ रहे। अध्याय ग्यारा उससे वाद विबाद करने लगे कि उसने खतना रहित लोगों के यहां जाकर उनके साथ खाया। तब पत्रस ने उन्हें आरंभ में क्रमानुसार कह सुनाया। मैं याफा नगर में प्रार्षना कर रहा था और बेसुद होकर मैंने दर्शन देखा कि एक पात्र बड़ी चादर के समान चारों कोनों से लटकाया हुआ। आकाश से उतर कर मेरे पास आया। जब मैंने उस पर ध्यान दिया तो प्रिथ्वी के चौपाय और बन पशू और रंगने वाले जन्तू और आकाश के पक्षी देखे। और ये शब्द भी सुना हे पत्रस उट मार और खा। मैंने कहा नहीं प्रभू नहीं क्योंकि कोई अपवित्र या अशुद वस्तू मेरे मूँ में कभी नहीं गई। इसके उत्तर में आकाश से दूसरी बार शब्द हुआ जो कुछ परमेश्वन ने शुद्ध धहराया है उसे अशुद्ध मत कहे। तीन बार ऐसे ही हुआ तब सब कुछ फिर आकाश पर खींच लिया गया। और देखो तुरंत तीन मनुष्य जो केसरिया से मेरे पास भेजे गए थे उस घर पर जिसमें हम थे आखड़े हुए। तब आत्मा ने मुझसे उनके साथ बेखटके हो लेने को कहा। ये छै भाई भी मेरे साथ ही हो लिये और हम उस मनुष्य के घर में गए। उसने बताया कि मैंने एक स्वर्ग दूद को अपने घर में खड़ा देखा। जिसने मुझसे कहा कि याफा में मनुष्य भीज कर शमोर को जो पतरस कहलाता है बुलवाले। वो तुम से ऐसी बाते कहेगा जिनके द्वारा तू और तेरा सारा घराना उधार पाएगा। जब मैं बाते करने लगा तो पवित्र आत्मा उन पर उसी रीती से उतरा। जिस रीती से आरंब में हम पर उतरा था। तब मुझे प्रभु का वो वचन स्मरण आया जो उसने कहा कि युहन्ना ने तो पानी से बब्दिस्मा दिया परंतु तुम पवित्र आत्मा से बब्दिस्मा पाओगी। सो जबके परमेश्वर ने उन्हें भी वही दान दिया जो हमें प्रभु येशु मसी पर विश्वास करने से मिला था। तो मैं कौन था जो परमेश्वर को लोक सकता। ये सुनकर वे चुप रहे और परमेश्वर की बढ़ाई करके कहने लगे। तब तो परमेश्वर ने अन्हे जातियों को भी जीवन के लिए मन फिराओ का दान दिया है। आकर युनानियों को भी येशु के सुसमचार की बातें सुनाने लगे। और प्रभु का हाथ उन पर था। और बहुत लोग विश्वास करके प्रभु की ओर फिरे। तब उनकी चर्चा यरुशलेम की कलीसिया के सुन्ने में आई। और उन्होंने बरनवास को अन्ता किया भेजा। वो वहाँ पहुचकर और परमेश्वर के अनुग्रह को देखकर आनंदित हुआ। और सब को उपदेश दिया कि तन मन लगाकर प्रभु से लिप्टे रहे। वो एक भला मनुष्य था। और पवित्र आत्मा और विश्वास से परिपुरुन था। और बहुत से लोग प्रभु में आ बिले। तब वो शाउल को ढूनने के लिए तरसुस को चला गया। और जब उससे मिला तो उससे अन्ता किया में लाया। और ऐसा हुआ कि वे एक वर्ष तक कलीसिया के साथ मिलते और बहुत लोगों को उपदेश देते रहे। और चेले सबसे पहले अन्ता किया ही में मसीही कहलाए। उन्ही दिनों में कई भविष्य द्युक्ता यरुशलेम से अन्ता किया में आए। उनमें से अकबुस नाम एक ने खड़े होकर आत्मा की प्रेड़ना से ये बताया के सारे जगत में बड़ा अकाल पढ़ेगा। और वो अका में रहने वाले भाईयों की सेवा के लिए कुछ भेजे और उन्होंने ऐसा ही किया और बरन्बास और शाउल के हाथ प्राचीनों के पास कुछ भेज दिया अध्याय बारा उस समय हेरोदेश राजा ने कलीसिया के कई एक व्यक्तियों को दुख देने के लिए उन पर हाथ डाले उसने युहन्ना के भाई याकूब को तलवार से मरवा डाला और जब उसने देखा कि यहूदी लोग इससे आनन्दित होते हैं तो उसने पत्रस को भी पकड़ लिया वे दिन अखमीरी रोटी के दिन थे उसने उसे पकड़ कर बंदी ग्रह में डाला और रखवाली के लिए चार-चार सिपाईयों के चार पहरों में रखा इस मंसा से के फसे के बाद उसे लोगों के सामने लाए सो बंदी ग्रह में पत्रस की रखवाली हो रही थी परंतु कलीसिया उसके लिए लोग लगा कर परमेश्वर से प्रार्थना कर रही थी और जब हेरो देश उसे उनके सामने लाने को था तो उसी रात पत्रस दो जंजीरों से बंधा हुआ दो सिपाईयों के बीच में सो रहा था पहरुए द्वार पर बंदी ग्रह की रखवाली कर रहे थे तो देखो प्रभू का एक स्वर्ग दूद आ खड़ा हुआ और उस कोठरी में जोती चमकी और उसने पत्रस की पसली पर हाथ मार कर उसे जगाया और कहा और उसके हाथों से जंजी ने खुल कर गिर पड़ी तब स्वर्ग दूद ने उससे कहा उसने वैसा ही किया फिर उसने उससे कहा वो निकल कर उसके पीछे हो लिया परंतु ये ना जानता था कि जो कुछ स्वर्ग दूद कर रहा है वो सच मुच है वरन ये समझा कि मैं दर्शन देख रहा हूं तब वे पहले और दूसरे पहरे से निकल कर उस लोहे के वाटक पर पहुँचे जो नगर की ओर है वो उनके लिए आप से आप खुल गया और वे निकल कर एक ही गली होकर गए इतने में स्वर्ग दूद उसे छोड़ कर चला गया तब पत्रस ने सचेत होकर कहा अब मैं लिस सच जान लिया है कि प्रभु ने अपना स्वर्ग दूद भेज कर हिरोदेश के हाथ से चुड़ा लिया और यहूदियों की सारी आशा तोड़ दी है यह सोच कर वो उस युहन्ना की माता मरियम के घर आये जो मर्कुस कहलाता है वहां बहुत लोग इकठे होकर प्राथना कर रहे थे जब उसने फाटक की खिड़की खटकटाई तो रुदे नाम एक दासी सुनने को आई और पत्रस का शब्द पहचान कर उसने आनंद के मारे फाटक ना खोला परंतु दोड़ कर भीतर गई और बताया के पत्रस दोआर पर खड़ा है उन्होंने उससे कहा तू पागल है परंतु वो द्रिड़ता से बोली कि ऐसा ही है तब उन्होंने कहा उसका स्वर्ग दूथ होगा परंतु पत्रस खटखटाता ही रहा सो उन्होंने खिड़की खोली और उसे देखकर चकित हो गए तब उसने उन्हें हाथ से सेन किया के चिप रहे और उनको बताया के प्रभू किस रीती से मुझे बंदी ग्रह से निकाल लाया है फिर कहा कि याकूब और भाईयों को ये बात कह दे न तब निकल कर दूसरी जगे चला गया भोर को सिपाईयों में बड़ी हलचल होने लगी कि पत्रस का क्या हुआ जब हैरो देश ने उसकी खोज की और ना पाया तो पहरू की जाच करके आग्या दी के वे मार डाले जाएं और वो यहूदिया को छोड़ कर केसरिया में जा रहा वो सूर और सैदा के लोगों से बहुत अप्रसंद था सो वे एक चित होकर उसके पास आए और बलास्तुस को जो राजा का एक करमचारी था मना कर मेल करना चाहा क्योंकि राजा के देश से उनके देश का पालन पोशन होता था और ठैराय हुए दिन हैरो देश राजवस्त्र पहन कर सिंगाहसन पर बैठकर उनको व्याख्यान देने लगा इस पर लोग पुकार उठे कि ये तो मनुश्य का नहीं परमेश्वर का शब्द है उसी क्षण प्रभू के एक स्वर्ग दूत ने तुरंत उसे मारा क्योंकि उसने परमेश्वर की महिमा ना की और वो कीडे पढ़के मर गया परमेश्वर का वचन बढ़ता और फैलता गया जब बरनबास और शावल अपनी सेवा पूरी कर चुके तो युहन्ना को जो मरकुस कहलाता है साथ लेकर यरुशलेम से लोटे अध्याय तेरा अन्ताकिया की कलीसिया में कितने भविश्य दुत्ता और उपदेशक थे अर्थात बरनबास और शमोन जो नीगर कहलाता है और लुक्विस कुरेनी और देश की चोथाई के राजा हेरो देश का दूद भाई मना हेम और शावल जब वे उपवास सहित प्रभू की उपासना कर रहे थे तो पवित्र आत्मा ने कहा मेरे निमित बरनबास और शावल को उस काम के लिए अलग करो जिसके हिए मैंने उन्हें बुलाया है तब उन्होंने उपवास और प्रार्थना करके और उन पर हात रखकर उन्हें बिदा किया सोवे पवित्र आत्मा के भेजे हुए सिलुकिया को गए और वहां से जहाज पर चड़कर कूपरुस को चले सलमीस में पहुँचकर परमेश्वर का वचन यहूदियों के अराधनालेव में सुनाया और युहन्ना उनका सेवक था उस सारे टापू में होते हुए पाफुस तक पहुँचे वहां उन्हें बार यीशु नाम एक यहूदी टोना और जूटा भविश्य द्युकता मिला वो सिर्गियूस पॉलुस सूबे के साथ था जो बुद्धिमान पुरुष था उसने बरणबास और शाउल को अपने पास बुला कर परमेश्वर का वचन सुनना चाहा परन्तु इली मास टोने ने क्योंकि यही उसके नाम का अर्थ है उनका सामना करके सूबे को विश्वास करने से रोकना चाहा तब शाउल ने जिसका नाम पॉलुस भी है पवित्र आत्मा से परिपुरुन हो उसकी और तक-टकी लगा कर कहा हे सारे कपट और सब चतुराई से भरे हुए शैतान की संतान सकल धर्म के बैरी क्या तू प्रभु के सीधे मार्गों को टेड़ा करना ना छोड़ेगा अब देख प्रभु का हाथ तुछ पर लगा है और तू कुछ समाय तक अंधा रहेगा और सूरे को नहीं देख सकेगा तब तुरंत धुनलाई और अंधेरा उस पर छा गया और वो इधर उधर टटोडने लगा कि कोई उसका हाथ पकड़ कर ले चले तब सूबे ने जो हुआ था देख कर और प्रभु के उपदेश से चकित होकर विश्वास किया पॉलुस और उसके साथ ही पाफुस से चहाज खोल कर पंफूलिया के पिरगा में आए और युहन्ना उन्हें छोड़ कर यरुशलेम को लोड़ गया और पिरगा से आगे बढ कर वे पिसी दिया के अन्ताकिय में पहुंचे और सबके दिन अराधनालय में जाकर बैठ गए और विवस्था और भविश्य दुग्दाओं की पुस्तक से पढ़ने के बार सभा के सरदारों ने उनके पास कहला भेजा कि हे भाईयो यदि लोगों के उपदेश के लिए दरने वालों सुनो इन इस्राइली लोगों के परमेश्वर ने हमारे बाप दादों को चुन लिया और जब ये लोग मिसर देश में परदेशी होकर रहते थे तो उनकी उन्नती की और बल्वंत भुजा से निकाल लाया वो कोई चालीस वर्ष तक जंगल में उनकी सहता रहा कनान देश में साथ जातियों का नाश करके उनका देश कोई साड़े चार सौ वर्ष में इनकी मिलास में कर दिया इसके बाद उसने सामुईल भविष्य द्वक्ता तक उनमें न्याई ठहराए उसके बाद उन्होंने एक राजा मांगा तब परमेश्वर ने चालीस वर्ष के लिए बिन्यामीन के गोत्र में से एक मनुष्य अर्थात कीश के पुत्र शाउल को उन पर राजा ठहराया फिर उसे अलग कर दाउद को उनका राजा बनाया जिसके विशय में उसने गवाही दी कि मुझे एक मनुष्य यिशय का पुत्र दाउद मेरे मन के अनुसार बिल गया है वही मेरी सारी इच्छा पूरी करेगा इसी के वंच में से परमेश्वर ने अपनी प्रतिग्या के अनुसार इस्राइल के पास एक उधार करता अर्थात यिशु को भेजा जिसके आने से पहले यहुन्ना ने सब इस्राइलियों को मन फिराओ के बप्तिस्मा का प्रचार किया और चब यहुन्ना अपना दौर पूरा करने बढ़ था तो उसने कहा तुम मुझे क्या समझते हो मैं वो नहीं वरन देखो मेरे बाद एक आने वाला है जिसके पाउं की जूती मैं खोलने यो कि नहीं ए भाईयों तुम जो इबराहीम की संतान हो और तुम जो परमेश्वर से डरते हो तुमारे पास इस सुधार का वचन भेजा गया है क्योंकि यरुशलेम के रहने वालों और उनके सरदारों ने ना उसे पहचाना और ना भविश्य द्वक्ताओं की बाते समझी जो हर सप्त के दिन पढ़ी जाती हैं इसलिए उसे दोशी ठहरा कर उनको पूरा किया उन्होंने मार डालने के योग्ये कोई दोश उसमें ना पाया तो भी पिलातुस से विनिती की कि वो मार डाला जाए और जब उन्होंने उसके विशय में लिखी हुई सब बाते पूरी की तो उसे क् में रखा मरंतु परमेश्वर ने उसे मरे हुऊं में से जिलाया और वो उन्हें जो उसके साथ गलील से यरुश्लेम आई थे बहुत दिनों तक दिखाई देता रहा लोगों के सामने अब वे ही उसके गवा हैं और हम तुम्हें उस प्रतिक्या के विशे में जो बाब में भी लिखा है कि तू मेरा पुत्र है आज मैं ही ने तुझे जनमाया है और उसके इस रीती से मरे हुऊं में से जिलाने के विशे में भी कि वो कभी ना सड़े उसने यूं कहा है कि मैं दाउत पर की पवित्र और अचल कृपा तुम पर करूंगा इसलिए उसने एक और भ समय में सेवा करके सो गया और अपने बाप दादों में जा मिला और सड़ भी गया प्रंतु जिसको परमेश्वर ने जिलाया वो सड़ ने नहीं पाया इसलिए हे भाईयों तुम जान लो कि इसी के द्वारा पापो के क्षमा का समाचार तुम्हें दिया जाता है और जिन ब इसलिए चोकस रहो ऐसा ना हो कि जो भविश्य द्वक्ताओं की पुस्तक में आया है तुम पर भी आ पड़े कि हे निंदा करने वालों देखो और चकित हो और मिड़ जाओ क्योंकि मैं तुम्हारे दिनों में एक काम करता हूँ ऐसा काम कि यदि कोई तुम से उसकी चर्च और जब सभा उठ गई तो यहूदियों और यहूदी मत में आये हुए भक्तों में से बहुतेरे पॉलूस और बरनबास के पीछे हो लिए और उन्होंने उनसे बातें करके समझाया के परमेश्वर के अनुग्रह में बने रहे अगले सब के दिन नगर के प्राय सब लोग प परन्तु यहूदी भीड को देख कर डहा से भर गए और निंदा करते हुए पॉलूस की बातों के विरोध में बोलने लगे तब पॉलूस और बरनबास ने निडर होकर कहा आवश्यक था के परमेश्वर का वचन पहले तुम्हें सुनाया जाता परन्तु जबके तुम उसे दूर करते हो और अपने को अनंत जीवन के योग नहीं ठहराते तो देखो हम अन्य जातियों की ओर फिरते हैं क्योंकि प्रभु ने हमें ये आग्या दी है कि मैंने तुझ अन्य जातियों के लिए जोती ठहराया है ताकि तू प्रित्वी की छोर तक उधार का द्वार हो ये सुनकर अन्य जाती आनंदित हुए परमेश्वर के वचन की बढ़ाई करने लगे और जितने अनंत जीवन के लिए ठहराये गए थे उन्होंने विश्वास किया तब प्र उकसाया और पॉलुस और बरनबास पर उपद्रव करवा कर उन्हें अपने सिवानों से निकाल दिया तब वे उनके सामने अपने अपने पाउं की धूल जाड़कर इकुनियूम को गए और चेले आनंद से और पवित्र आत्मा से परिपुरुन होते रहे अध्याय चौदै एकुनियूम में ऐसा हुआ कि वे यहूदियों के अराधनाले में साथ साथ गए और ऐसी बातें की कि यहूदियों और युनानियों दोनों में से बहुतों विश्वास किया परंतु ना मानने वाले यहूदियों ने अन्यजातियों के मन भाईयों के विरोध में उकसाए और बिगाड दिये और वे बहुत दिन तक वहां रहे और प्रभु के भरोसे पर हियाव से बाते करते थे और वो उनके हाथों से चिन और आदभुत काम करवा कर अपने परंतु नगर के लोगों में फूट पड़ गई थी इससे कितने तो यहूदियों की ओर और कितने प्रेड़तों की ओर हो गए परंतु जब अन्यजाति और यहूदी उनका अपमान करने और उन्हें पत्थरवा करने के लिए अपने सरदारों समेत उन पर दोड़े तो वे इस बात को जान गए और लुकाउनिया के लुस्त्रा और दिर्बे नगरों में और आसपास के देशों में भाग गए और वहां सुसमाचार सुनाने लगे लुस्त्रा में एक मनुष्य बैठा था जो पाउं का निर्बल था वो जन्म ही से लंगड़ा था और कभी न चला था वो पॉलुस को बातें करते सुन रहा था पॉलुस ने उसकी ओर टक्टकी लगा कर देखा कि इसको चंगा हो जाने का विश्वास है उसने उचे शब्द से कहा अपने पाउं के बल सीधा खड़ा हो तब वो उचल कर चलने फिरने लगा लोगों ने पॉलुस का ये काम देख कर लुकाउनिया की भाषा में उचे शब्द से कहा देवता मनुश्यों के रूप में होकर हमारी बास उतर आए है और उन्होंने बरनबास को जूस और पॉलुस को हिरमेज कहा क्योंकि ये बाते करने में मुख्य था और जूस के उस मन्दिर का पुजारी जो उनके नगर के सामने था बैल और फूलों के हार फाटकों पर लाकर लोगों के साथ बलिदान करना चाहता था परन्तु बरनबास और बॉलुस प्रेड़तों ने जब सुना तो अपने कपड़े फाड़े और भीड में लपके और पुकार कर कहने लगे पर चलने दिया तो भी उसने अपने आपको बेगवान न छोड़ा किन्तु वो भलाई करता रहा और आकाश वर्षा और फलवंत रितु देकर तुमारे मन को भोजन और आनन से भरता रहा ये कहकर भी उन्होंने लोगों को कठिंता से रोका कि उनके लिए बलिदान ना करें परन्तु कितने यहूदियों ने अन्ता किया और इक्यूनियूम से आकर लोगों को अपनी ओर कर लिया और पॉलिस को पत्थरबा किया और मरा समझ कर उसे नगर के बाहर घसीट कर ले गए पर जब चेले उसकी चारों ओर आखडे हुए तो वो उठकर नगर में गया और दूसरे दिन बरनबास के साथ दिर्बे को चला गया और वे उस नगर के लोगों को सुसमाचार सुना कर और बहुत से चेले बना कर लुसरा और एक्यूनियूम और अन्ताकिया को लोटाए और चेलों के मन को स्थिर करते रहे और ये उपदेश देते थे कि कि विश्वास में बने रहो और ये कहते थे कि हमें बड़े कलेश उठाकर परमेश्वर के राजे में प्रवेश करना होगा। अनुब्रह को सौपे गए थी जो उन्होंने अब पूरा कर दिया था। वहाँ पहुचकर उन्होंने कलीशिया इकठी की और बताया कि परमेश्वर ने हमारे साथ होकर कैसे बड़े-बड़े काम किये और अनजातियों के लिए विश्वास का द्वार बोल दिया। वहाँ वे चेलों के साथ बहुत दिन तक रहे। अध्याय पंद्रा फिर कितने लोग यहूदिया से आकर भाईयों को सिखाने लगे के यदि मूसा की दीती पर तुम्हारा खतना ना हो तो तुम उध्धार नहीं पा सकते। जब पॉलिस और बरनबास का उनसे बहुत जगड़ा और बाद विवाद हुआ तो ये ठैराया गया कि पॉलिस और बरनबास और उनमें से कितने और व्यक्ति इस बात के विशे में यरुशलेम को प्रेरितों और प्राचीनों के पास जाएं। सो मंडली ने उन्हें कुछ दूर तक पहुँचाया और वे फीनी के और सामरिया से होते हुए अन्य जातियों के मन फेरने का समाचार सुनाते गए। और सब भाईयों को बहुत आनंदित किया। जब यरुशलेम में पहुचे तो कलीसिया और प्रेरित और प्राचीन उनसे आनंद के साथ मिले और उन्हें बताया कि परमेशन ने उनके साथ होकर कैसे कैसे काम किये थे। परंतु फरीसियों के पंथ में से जिन्होंने विश्वास किया था, उनमें से कितनों ने उठकर कहा कि उन्हें खतना कराने और मूसा की व्यवस्था को मानने की आग्या देना चाहिए। तब प्रेरित और प्राचीन इस बात के विशे में विचार करने के लिए एकठे हु बहुत वाद विवाद के बाद पत्रस ने खड़े होकर उनसे कहा, करके हम में और उनमें कुछ भेद न रखा, तो अब तुम क्यों परमेश्वर की परिक्षा करते हो, कि चेलों की गर्दन पर ऐसा जुआ रखो, जिसे ना हमारे बाब दादे उठा सके थे और ना हम उठा सकते हैं। हमारा ये तो निश्चे है, कि जिस रीती से वो प्रभु येशुह के अलू ग्रह के उद्धार पाएंगे, उसी रीती से हम भी पाएंगे। तब सारी सभा चुपचाप होकर बरनभास और पॉलूस की सुनने लगी, कि परमेश्वर ने उनके द्वारा अन्य जातियों में कैसे कैसे बड़े चिन्द और अद्भुत काम दिखाए। जब वे चुप हुए, तो याकूब कहने लगा। हे भाईयों, मेरी सुनो, शेमौन ने बताया कि परमेश्वर ने पहले पहल अन्य जातियों पर कैसी कुर्पादुष्टी की, कि उनमें से अपने नाम के लिए एक प्रजा बना ले, और इससे भविश्चर दोताओं की बाते मिलती हैं, जैसा लिखा है कि इसके बाद मैं फिर आकर दाउत का गिरा हुआ डेरा उठाऊंगा, और उसके खंधरों को फिर बनाऊंगा, और उसे खड़ा करूंगा, इसलिए कि शेश मनुष्य अर्थात सब अन्य जाति, जो मेरे नाम के कहलाते हैं, प्रभु को ढूंधें। यह वही प्रभु कहता है, जो जगत की उत्पत्ति से इन बातों का समाचार देता आया है, इसलिए मेरा विचार यह है, कि अन्य जातियों में से जो लोग परमिश्वर की ओर फिरते हैं, हम उन्हें दुख न दें, परंतु उन्हें लिख भेजें, कि वे मूर्तों की अश् मूसा की व्यवस्था के प्रचार करने वाले होते चले आये हैं, और वह हर सब्द के दिन आरादनालाय में पड़ी जाती हैं। प्रेरितों और प्राचिन भाईयों का नमस्कात, हमने सुना हैं कि हम में से कितनों ने वहां जाकर तुम्हें अपनी बातों से घबरा दिया हैं। मनुष्यों को अपने प्यारे बर्नबास और पॉलूस के साथ तुम्हारे पास भेजें। ये तो ऐसे मनुष्य हैं जिन्होंने अपने प्राण हमारे प्रभिश्य मसी के नाम के लिए जोखि में डाले हैं। और हमने यहुदा और सिलास को भेजा हैं। जो अपने मुझ से भी ये बाते कह देंगे। पवित्रा आत्मा को और हम को ठीक जान पड़ा कि इन आवशक बातों को छोड़ तुम पर और बोज न डालें। कि तुम मूर्तों के वली कि हों से, लोहु से, गला घोटे हों के मास से और व्यभिचार से परे रहो। इनसे परे रहो, तो तुमारा भला होगा। आगे शुब। फिर वे विदा होकर अंताकिया में पहुँचे और सभा को इकठी करके वो पत्री उन्हें दे दी। और वे पढ़कर उस उपदेश की बात से अतिया आनुदित हुए। और यहूदा और सीलास ने जो आप भी भविश्य दुखता थे बहुत बातों से भाईयों को उपदेश दे कर स्थिर किया। वे कुछ दिन रहकर भाईयों से शान्ती के साथ दिदा हुए। कि अपने भेजने वालों के पास जाए। परंतु सीलास को वहां रहना अच्छा लगा। और पॉलूस और बरनबास अंताकिया में रह गए। वे बहुत और लोगों के साथ प्रभू के वचन का उपदेश करते और सुसमचार सुनाते रहे। कुछ दिन बाद पॉलूस ने बरनबास से कहा के जिन जिन नगरों में हमने प्रभू का वचन सुनाया था आओ फिर उनमें चल कर अपने भाईयों को देखें कि कैसे हैं। तब बरनबास ने युहना को जो मरकुस कहलाता है साथ लेने का विचार किया। परन्तु पॉलूस ने उसे जो पमफूलिया में उनसे अलग हो गया था और काम पर उनके साथ ना गया। परन्तु पॉलूस ने सिलास को चुन लिया और भाईयों से परमेश्वर के अनुग्रह पर सौपा जाकर वहां से चला गया। और कलीसियाओं को स्थिर करता हुआ सूरिया और किल्किया से होते हुए निकला। अध्याय सोला। फिर वो दिर्बे और लुसरा में भी गया। और देखो वहां तिमूथियस नाम एक चेला था जो किसी विश्वासी यहुदनी का पुत्र था। परंतु उसका पिता युनानी था। वो लुसरा और इकिनियूम के भाईयों में सुनाम था। पॉलुस ने चाहा के वो उसके साथ चले। जो यहुदी लोग उन जगों में थे। उनके कारण उसे लेकर उसका खतना किया। क्योंकि वे सब जानते थे कि उसका पिता युनानी था। और नगर नगर जाते हुए वे उन विधियों को जो यरुशलेम के प्रेडितों और प्राचीनों ने ठहराई थी, मानने के लिए उन्हें पहुचाते जाते थी। इस प्रकार कलीसिया विश्वास में स्थिर होती गई और गिनिती में प्रती दिन बढ़ती गई। वे फ्रूगिया और गलतिया देशों में होकर गए और पवित्र आत्मा ने उन्हें एशिया में वचन सुनाने से मना किया। उन्होंने मूसिया के निकट पहुचकर बितूनिया में जाना चाहा। परंतु येश्यू के आत्मा ने उन्हें जाने ना दिया। सो मूसिया से होकर वे त्रुआस में आए। पॉलुस ने रात को एक दर्शन देखा कि एक मकदूनी पुरुष खड़ा हुआ उनसे विनिती करके कहता है कि पार उतर कर मकदूनिया में आ और हमारी सहायता कर। उसके ये दर्शन देखते ही हमने तुरंट मकदूनिया जाना चाहा। ये समझकर कि परमेश्वर ने हमें उन्हें सुसमचार सुनाने के लिए बुलाया है। सो त्रोआज से जहाज घोल कर हम सीधे सुमात्रा के और दूसरे दिन निया पुलिस में आए। वहाँ से हम फिलिपी में पहुँचे जो मकदूनिया प्रांत का मुखेद नगर और रोमियों की बस्ती है। और लुदिया नाम थुआ थीरा नगर की बेंजनी कपड़े बेचने वाली एक भक्तिस्त्री सुनती थी। और प्रभू ने उसका मन खोला ताकि पौलूस की बातों पर चित लगाए। और जब उसने अपने घराने समेत बप्तिस्मा लिया तो उसने विनिती की की। यदि तुम मुझे प्रभू की विश्वासी नी समझते हो तो चल कर मेरे घर में लहो। और वो हमें मना कर ले गई। जब हम प्रार्थना करने की जगए जा रहे थे तो हमें एक दासी मिली जिसमें भावी करने वाली आत्मा थी। वो भावी कहने से अपने स्वामियों के लिए बहुत कुछ कमाल आती थी। वो पौलूस के और हमारे पीछे आकर चिलाने लगी कि ये मनश्य परमप्रधान परमेश्वर के दास है जो हमें उद्धार के मार्ग की कथा सुनाते हैं। वो बहुत दिन तक ऐसा ही करती रही। परन्तु पौलूस दुखित हुआ और मूँ फेर कर उस आत्मा से कहा और वो उसी घड़ी निकल गई। जब उसके स्वामियों ने देखा कि हमारी कमाई की आशा जाती रही। तो पौलूस और सीलास को पकड़ कर चौक में परधानों के पास खीच ले गए। और उन्हें फौसदारी के हाकिमों के पास ले जाकर कहा। ये लोग जो यहूदी हैं हमारे नगर में बड़ी हलचल मचा रहे हैं। ये ऐसे वेवार बता रहे हैं जिने ग्रहन करना या मानना हम रोमियों के लिए ठीक नहीं। तब भीड के लोग उनके विरोध में इकठे होकर चड़ाएं। और हाकिमों ने उनके कपड़े उतार डाले और उन्हें बैंत मारने की आग्या दे। बहुत बैंत लगवाकर उन्हें बंदी करह में डाला। और दारोगा को आग्या दे कि उन्हें चौट सी से रखें। उसने ऐसे आदिरात के लगभग पॉलस और सेलास प्रार्थना करते हुए परमेश्वर के भजन ग कि इतने में एका एक बड़ा भुई डॉल हुआ यहां तक के बंधी ग्रह की नीव हिल गई और तुरंत सब द्वार खुल गए और सब के बंधन खुल पड़े और दारोगा जाग उठा और बंधी ग्रह के द्वार खुले देकर समझा कि बंधुए भाग गए सो उसने तरवार खीच कर अपने आपको मार डालना चाहा परंतु पॉलुस ने उचे शब्द से पुकार कर कहा अपने आपको कुछ हानी ना पहुचा क्योंकि हम सब यहां हैं तब वो दिया मंगवा कर भीतर लपक गया और कापता हुआ पॉलुस और सेलास के आगे गिरा और उन्हें बाहर लाकर कहा हे साइबो उद्धार पाने के लिए मैं क्या करूँ उन्होंने कहा प्रभू येशू मसीही पर विश्वास कर तो तू और तेरा घराना उद्धार पाएगा उन्होंने उसको और उसके सारे घर के लोगों को प्रभू का वचन सुनाया रात को उसी गड़ी उसने उन्हें ले जाकर उनके पाउंध होए और उसने अपने सब लोगों समेथ तुरंत बप्तिस्मा लिये और उसने उन्हें अपने घर में ले जाकर उनके आगे भोजन रखा और सारे घराने समेथ परमेश्वर पर विश्वास करके आनंद किया जब दिन हुआ तब हाकिमों ने प्यादों के हाथ कहला भेजा के दारोगा ने ये बातें पॉलुस से कहकर सुनाई के परंतु पॉलुस ने उनसे कहा उन्होंने हमें चो रोमी मनुश्य हैं दो शी ठहराए बिना लोगों के सामने मारा और बंदी ग्रिह में डाला और अब क्या हमें चुपके से निकाल देते हैं ऐसा नहीं परंतु वे आप आकर हमें बाहर ले जाएं प्यादों ने ये बातें हाकिमों से कह दी और वे ये सुनकर के रोमी हैं डर गए और आकर उन्हें मनाया और बाहर ले जाकर विनिती की कि नगर से चले जाएं, वे बंदी ग्रेह से निकल कर लुदिया के यहां गए और भाईयों से भेट करके उन्हें शान्ती दी और चले गए अध्याय सत्रा फिर वे अंपिपुलिस और अपुलोनिया होकर थिसलूनिके में आये जहां यहुदियों का एक अराधना ले था और पॉलुस अपनी रीती के अनुसार उनके पास गया और तीन सब्त के दिन तक वो पवित्र शास्त्रों से उनके साथ विवाद करता रहा वो और उनका अर्थ खोल खोल कर समझाता था के मसीह को दुख उठाना और मरे हुओं में से जी उठना आविश्यक था और यही येशु जिसकी मैं तुम्हें कथा सुनाता हूँ मसी है उन में से कितनों ने और भक्त युनानियों में से बहुतेरों ने और बहुत सी कुलिन इस्त्रियों ने मान लिया और पॉलिस और सेलास के साथ मिल गए परंतु यहूदियों ने डहा से भर कर बाजारू लोगों में से कई दोस्ट मनुश्यों को अपने साथ में लिया और भीड लगा कर नगर में हुलड मचाने लगे और यासोन के घर पर चड़ाई करके उन्हें लोगों के सामने लाना चाहा और उन्हें ना पाकर वे ये चिला आते हुए यासोन और कितने और भाईयों को नगर के हाकिमों के सामने खीच लाए कि ये लोग जिन्होंने जगत को उल्टा पुल्टा कर दिया हैं यहां भी आए हैं यासोन ने उन्हें अपने यहां उतारा है और ये सब के सब ये कहते हैं कि यिशु राजा है ये कैसर की आज्याओं का विरोध करते हैं उन्होंने लोगों को और नगर के हाकिमों को ये सुना कर घबरा दिया और उन्होंने यासोन और बाकी लोगों से मुचलका लेकर उन्हें छोड़ दिया भाईयों ने तुरंत रात ही रात पॉलुस और सिलास को बिरिया में भीज दिया और वे वहाँ पहुँचकर यहूदियों के अराधनाले में गए ये लोग तो थिसलुनिके के यहूदियों से भले थे उन्होंने बड़ी लालसा से वचन ग्रहन किया वे प्रती दिन पवित्र शास्त्रों में ढूंडते रहे कि ये बातें ऐसी ही हैं कि नहीं तो उन्हें से भहुतों ने और यूनानी कुलीन इस्तरियों में से और पुर्शों में से भहुतोरें ने विश्वास किया किन्तु जब थिसलुनिके के यहुदी जान गए कि पॉलुस बिरिया में भी परमेश्वर का बचन सुनाता है तो वहां भी जाकर लोगों को उक्साने और हल्चल मचाने लगे तब भाईयों ने तुरंट पॉलुस को विदा किया कि समुद्र के किनारे चला जाए परन्तु सिलास और तिमुथियस वहीं रह गए पॉलुस के पहुचाने वाले उसे अथेने तक ले गए और सिलास और तिमुथियस के लिए ये आग्या लेकर विदा हुए कि उसके पास बहुत शीग रहे जब पॉलुस अथेने में उनकी बाट जो रहा था तो नगर को मूर् विबाद किया करता था तब इपिकूरी और स्तोई की पंडितों में से कितने उससे तर्क करने लगे और कितनों ने कहा ये बखवादी क्या कहना चाहता है परंतु औरों ने कहा वो अन्य देवताओं का प्रचारक मालूम पढ़ता है क्योंके वो यीशू का और पुनरुथ प्रचान का सुसमाचार सुनाता था तब वे उसे अपने साथ अर्यूपगुस पर ले गए और पूछा क्या हम जान सकते हैं कि ये नया मत जो तु सुनाता है क्या है क्योंकि तु अनोखी बाते हमें सुनाता है इसलिए हम जानना चाहते हैं कि इनका अर्थ क्या है इसलिए कि सब अथेनवी और परदेशी जो वहां रहते थे नई नई बातें कहने और सुनने के सिवाए और किसी काम में समय नहीं बिताते थे। तब पॉलुस ने अर्यू पगुस के बीच में खड़ा होकर कहा। जाने पूछते हो मैं तुम्हें उसका समाचार सुनाता हूँ। जिस परमेश्वर ने प्रित्वी और उसकी सब वस्तुओं को बनाया वो स्वर्ग और प्रित्वी का स्वामी होकर हाथ के बनाए हुए मंदिरों में नहीं रहता। या किसी वस्तु का प्रयोजन रखकर मनुश्यों के हाथों की सेवा लेता है क्योंकि वो तो आप ही सब को जीवन और स्वास और सब कुछ देता है। उसने एक ही मूल से मनुश्यों की सब जातियां सारी प्रित्वी पर रहने के लिए बनाई हैं और उनके ठहराए हुए समय और निवास के सिवानों को इसलिए बांधा है कि वे परमेश्वर को ढूंडें कदाचित उसे टटोल कर पा जाएं तो भी वो हम में से किसी से दूर नहीं क्योंकि हम उसी में जीवित रहते चलते भिरते और स्थिर रहते हैं जैसे तुम्हारे कितने कवियों ने भी कहा है कि हम तो उसी के वंशज हैं सो परमेश्वर का वंश होकर हमें ये समझना उचित नहीं कि इश्वरत्व सोने या रूपे या पत्थर के समान है जो मनुष्य की काली गरी और कल्पना से गढ़े हो इसलिए परमेश्वर अज्यान में वो उस मनुष्य के द्वारा धर्म से जगत का न्याइय करेगा जिसे उसने ठहराया है और उसे मरे हुओं में से जिला कर ये बात सब पर प्रमानित कर दी है मरे हुँ के पुनुरुत्थान की बात सुनकर कितने तो ठठा करने लगे और कितनों ने कहा ये बात हम तुझ से फिर कभी सुनेंगे इस पर पॉलुस उनके बीच में से निकल गया परन्तु कई एक मनुश्य उसके साथ मिल गए और विश्वास किया जिन में दियुनियू सियूस अर्यू पगी था और दमरिस नाम एक इस्त्री थी और उनके साथ और भी कितने लोग थे अध्याय अठारा इसके बाद पॉलुस अथेने को छोड़ कर कुरुन्तुस में आया और वहां अक्विला नाम एक यहूदी मिला जिसका जन्म पुन्तुस का था और अपनी पतनी प्रिसकल्ला समेथ इतालिया से नया आया था क्योंकि कलॉधियस ने सब यहूदियों को रोम से निकल जाने की आग्या दी थी सो वो उनके यहां गया और उसका और उनका एक ही उद्यम था इसलिए वो उनके साथ रहा और वेकाम करने लगे और उनका उद्यम तंबू बनाने का था और वो हर एक सब्त के दिन अराहदनाले में बाद विवाद करके यहूदियों और युनानियों को भी समझाता था जब सिलास और तिमूथियस मकी दुनिया से आए तो पॉलुस बचन सुनाने की धुन में लगकर यहूदियों को गभाई देता था कि यिशू ही मसी है परंतु जब वे विरोध और निंदा करने लगे तो उसने अपने कपड़े ज़ाड़ कर उनसे कहा तुम्हारा लोहूद तुम्हारी ही करदन पर रहे और बहां से चल कर वो तितुस युस्तुस नाम परमेश्वर के एक भक्त के घर में आया जिसका घर अराधनाले से लगा हुआ था तब अराधनाले के सरदार क्रिस्पुस ने अपने सारे घराने समेत प्रभु पर विश्वास किया और बहुत से कुरुंथी सुनकर विश्वास लाए और बप्तिस्मा लिया और प्रभु ने रात को दर्शन के द्वारा पॉलुस से कहा मत दर वरत कहे जा और चुप मत रह क्योंकि मैं तेरे साथ हूँ और कोई तुझ पर चड़ाई करके तेरी हानी न करेगा तो वो उनमें परमेश्वर का वचन सिखाते हुए देड़ वर्ष तक रहा जब गलियो अखाया देश का हाकिम था तो यहूदी लोग एका करके पॉलुस पर चड़ाए और उसे नियाय आसन के सामने लाकर कहने लगे यह लोगों को समझाता है कि परमेश्वर की उपासना ऐसी रीती से करें जो व्यवस्था के विपरीत है जब पॉलुस बोलने पर था तो गलियो ने यहूदियों से कह यहूदियों यदि यह कुछ अन्याय या दुश्टा की बात होती तो उच्थ था कि मैं तुम्हारी सुनता परन्तु यदि ये वाद विवाद शब्डों और नामों और तुमारे जहां की विवस्था की विशे में है तो तुम ही चानो क्योंकि मैं इन बातों का न्याई बनना नहीं चाहता और उसने उन्हें न्याय आसन के सामने निकलुआ दिए तब सब लोगों ने अराध नाले के सरदार सोस्तिनेस को पकड़के न्याय आसन के सामने मारा परन्तु गलियों ने इस बातों की कुछ भी चिंता ना की सो पॉलूस बहुत दिन तक वहां रहा फिर भाईयों से विदा होकर किंकरिया में इसलिए सिर्म उडाया क्योंकि उसने मन्नत मानी थी और जहाज पर सूरिया को चल दिया और उसके साथ प्रिसकला और अविकला थे और उसने इफिसुस में पहुँचकर उनको वहां छोड़ा और आप ही आराधनाले में जाकर यहूदियों से विवाद करने लगा जब उन्होंने उससे विनिती की के हमारे साथ और कुछ दिन रह तो उसने सिवकार ना किया परंतु ये कहकर उनसे विदा हुआ कि यदि परमेश्वर चाहे तो मैं तुम्हारे पास फिर आऊंगा तब इफिसुस से जहाज खोल कर चल दिया और केसरिया में उतर कर यरूशलेम को गया और कलीसिया को नमसकार करके अंताकिया में आया फिर कुछ दिन रहकर वहां से चला गया और एक और से गलतिया और फ्रूगिया में सब चेलों को स्थिर करता फिरा अपुल्लोस नाम एक यहूदी जिसका जन्म सिकंद्रिया में हुआ था जो विद्वान पुरुष था और पवित्र शास्त्र को अच्छी तरह से जानता था इफिसुस में आया उसने प्रभु के मार्ग की शिक्षा पाई थी और मन लगा कर यिशु के विशे में ठीक ठीक सुनाता और सिखाता था वो केवल यूहन्ना के बब्तिस्मा की बात जानता था वो अराधनाले में निडर होकर बोलने लगा पर प्रिसकल्ला और अक्विला उ उसे अपने यहां ले गए और परमेश्वर का मार्ग उसको और भी ठीक ठीक बताया और जब उसने निश्चे किया कि पार उतर कर अखाया को जाए तो भाईयों ने उसे ढाडस देकर चेलों को लिखा कि वे उससे अच्छी तरह मिलें और उसने पहुंचकर वहां उन लोग की बड़ी साहता की जिनोंने अनुग्रे के कारण विश्वास किया था क्योंकि वो पवित्र शास्त्र से प्रमान दे दे कर कि यिशू ही मसीह है बड़ी प्रभलता से यहूदियों को सब के सामने निरुत्तर करता रहा अध्याय उन्निस और जब अपुलोस कुरुन्थूस में था तो पॉलूस उपर के सारे देश से होकर इफिसूस में आया और कई चेलों को देखकर उनसे कहा क्या तुमने विश्वास करते समय पवित्र आत्मा पाया उन्होंने उससे कहा हमने तो पवित्र आत्मा की चर्चा भी नहीं सुनी उसने उनसे कहा तो फिर तुमने किसका बब्तिस्मा लिया उन्होंने उससे कहा युहन्ना का बब्तिस्मा पॉलुस ने कहा, युहन्ना ने ये कहकर मन फिराव का बब्तिस्मा दिया, कि जो मेरे बाद आने वाला है, उस पर अर्थात येशु पर विश्वास करना, ये सुनकर उन्हों ने प्रभु येशु के नाम का बब्तिस्मा लिया, और जब पॉलुस ने उन पर हाथ रखे, तो उन पर पवित्र आत्मा उत्रा, और वे भिन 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 भाशा बोलने और भविश्य वानी करने लगे, सब लगभग बारे पुरुष थे, और वो अराधनाले में जाकर तीन महीने तक निडर होकर बोलता रहा, और परमेश्वर के राज्ये के विशे में विवाद करता और स उसने उनको छोड़कर चेलों को अलग कर लिया, और वो प्रती दिन तुरुनुस की पाठशाला में विवाद किया करता था, दो वर्ष तक यही होता रहा, यहां तक के आसिया के रहने वाले क्या यहुदी, क्या युनानी, सब ने प्रभू का वचन सुन लिया, और विमारियां जाती रहती थी, दुष्टात्माई भी उनसे निकल जाय करती थी, वहां कुछ यहुदी थे, जो जाड़ा फूकी करते फिरते थे, वे लोग जिनमें दुष्टात्माई हों, उन पर प्रभू येशु का नाम ये कहकर फूकने लगे, कि जिस येशु का प्रच तुल को मैं जानती हूं, अद पावलुस को भी पेचानती हूं, परंत तुम कौन हों। और उस मनुष्ये ने, जिसमें दुष्टात्मा थी, उन पर लपक कर और उन्हें वश में लाकर उन पर ऐसा उपद्रव किया, कि वे नंगे और खायल होकर उस घर से निकल भागे। ये बात इफिसुस के रहने वाले यहूदी और युनानी भी सब जान गए, और उन सब पर भैचा गया, और प्रभ्यू यीशु के नाम की बढ़ाई हूं, जिन्नों ने विश्वास किया था, उन में से बहुतों ने आकर अपने अपने कामों को मान लिया और प्रकट किया, और जादू करने वालों में से बहुतों ने अपनी अपनी पोथिया इकठी करके सब के सामने जला दी, और जब उनका दाम जोडा गया, तो पचास हजार रुपए की निकली, यो प्रभू का वचन बलपूरवक फैलता गया, और प्रबल होता गया, जब ये बातें हो चुक उसे रोमा को भी देखना आवश्यक है। हे मनश्यो, तुम जानते हो के इस काम से हमें कितना धन मिलता है, और तुम देखते और सुनते हो, के केवल इफिसुस ही में नहीं, वरन सारे आसिया में ये कह कह कर, इस पॉलुस ने बहुत लोगों को समझाया और भरमाया भी है, के जो हाथ की कारीगरी हैं, वे इश्वर नहीं, और अब केवल इसी एक बात का ही डर नहीं, के हमारे इस धन्धे की प्रतिष्ठा जाती रहेगी, वरन ये, के महान देवी अर्तिमिस का मंदिर तुछ समझा जाएगा, और जिसे सारा आसिया और जगत पूझता है, उसका महत्व भी जाता रहेगा, वे ये सुनकर क्रोध से भर गए, और चिला चिला कर कहने लगे, इफिसियो की अर्तिमिस महान है, और सारे नगर में बड़ा कूला हल मच गया, और लोगों ने गयूस और अरिस्तर खुस मिक दुनिया को जो पॉलुस के संगी यात्री थे, पकड़ ले, और एक चित होकर र जाना चाहा, तो चेलों ने उसे जाने ना दिया, आसिया के हाकिमों में से भी उसके कई मित्रों ने उसके पास कहला भेजा, और विनिती की कि रंग शाला में जाकर जोकिम न उठाना, तो कोई कुछ चिलाया, और कोई कुछ, क्योंकि सभावे बड़ी गड़वड़ी हो र भीड में से आगे बड़ा है, और सिकंदर हाथ से सैन करके लोगों के सामने उत्तर दिया चाहता था, परंतु जब उन्होंने जान लिया कि वो यहुदी है, तो सब के सब एक शब्त से कोई दो घंटे तक चिलाते रहे कि एफिस्यों की अर्थिमिस महान है, तब नगर के मं है फिस्यों कौन नहीं जानता के फिस्यों का नगर बड़ी देवी अर्थिमिस के मंदिर और जूस की ओर से गिरी हुई मूरत का तहलुआ है, सो जबकि इन बातों का खंधनी नहीं हो सकता, तो उचित है कि तुम चुपके रहो, और बिना सोचे विचारे कुछ ना करो, क्योंकि तुम इन मनुष्यों को लाए हो, जो ना मंदिर के लूटने वाले हैं, और ना हमारी देवी के निंदक हैं, यदि देमित्रियूस और उसके साथ ही कारिगरों को किसी से विवाद हो, तो कचहरी खुली है और हाकिम भी है, वो एक दूसरे पर नालिश करें, किसी और बात के विशे में कुछ पूछना चाहते हो, तो नियत सभा में फैसला किया जाएगा, क्योंकि आज के बल्बे के कारण हम पर दोश लगाए जाने का डर है, इसलिए कि इसका कोई कारण नहीं है, तो हम इस भीड के खटा होने का उत्तर ना दे सकेंगे। और ये कहकर उसने सभा को विदा किया। की और चल दिया, और उस सारे देश में से होकर और उन्हें बहुत समझा कर वो युनान में आया। जब तीन महीने रहकर जहाज पर सूरिया की और जाने पर था, तो यहूदी उसकी घात में लगे। इसलिए उसने ये सला की के मकी दुनिया होकर लट जाए। बिरिया के पुरूरुस का पुत्र सुपत्रुस और थिसलूनी कियू में से अरिस्तर खुस और सिकुंदुस और दिर्बे का गयुस और तिम्यूथिस और आसिया का तखिकुस और तुफिमुस आसिया तक उसके साथ हो लिए। वे आगे जाकर त्रोवास में हमारी बाट चोड़ते रहे। और हम अखमीरी रोटी के दिनों के बाद फिलिपी से जहाज पर चड़कर पांच दिन में त्रोवास में उनके पास पहुँची। और साथ दिन तक वहीं रहे। सप्ता के पहले दिन जब हम रोटी तोड़ने के लिए एकठे हुए तो पॉलुस ने जो दूसरे दिन चले जाने पर था उनसे बातें की और आधी रात तक बातें करता रहा। जिस अटारी पर हम एकठे थे उसमें बहुत दिये जल रहे थे। और यूतुखुस नाम का एक जवान खिड़की पर बैठा हुआ गहरी नेंद से जुक रहा था। और जब पॉलुस देर तक बातें करता रहा तो वो नेंद के जोके में तीसरी अटारी पर से गिर पड़ा और मरा हुआ उठाया गया। परंतु पॉलुस उतर कर उससे लिपट गया और गले लगा कर कहा खबराव नहीं क्योंकि उसका प्राण उसी में है। और उपर जाकर रूटी तोड़ी और खाकर इतनी देर तक उनसे बातें करता रहा कि पॉप हट गई। फिर वो चला गया और वे उस लड़के को जीवित ले आए। और बहुत शांती पाई। हम पहले से जहाज पर चड़कर असुस को इस विचार से आगे गए कि वहां से हम पॉलुस को चड़ा लें क्योंकि उसने ये इसलिए ठहराया था कि आप ही पैदल जाने वाला था। जब वो असुस में हमें मिला, तो हम उसे चड़ा कर मितू लेने में आए। और वहां से जहाज खोल कर हम दूसरे दिन खीयूस के सामने पहुचे। और अगले दिन सामुस में लगान कि या। फिर दूसरे दिन मिलेत उसमें आए। क्योंकि पॉलूस ने इफिसुस के पास से होकर जाने की ठानी थी, कि कहीं ऐसा ना हो कि उसे आसिया में देर लगे, क्योंकि वो जल्दी करता था, कि यदि हो सके तो उसे पिंते कुस्त का दिन यरुशलेम में कटे, और उसने मिले तुस से इफिसुस में कहला भेजा, और कलीसिया के प्राचीनों को बुलवाया, जब वे उसके पास आये, तो उनसे कहा, तुम जानते हो कि पहले ही दिन से जब मैं आसिया में पहुचा, मैं हर समय तुमारे साथ किस प्रकार रहा, अर्थाथ बड़ी दीनता से और आसु बहा बहा कर, और उन परिक्षाओं में से जो यहूदियों के शड़ियंत्र के कारण मुझ पर आ पड़ी, मैं प्रभू की सेवा करता ही रहा, और जो जो बातें तुमारे लाप की थी उनको बताने, और लोगों के सामने और घर घर सिखाने से कभी ना जिचका, वरन यहूदियों और युनानियों के सामने गवाही देता रहा, कि परमेश्वर की और मन फिराना और हमारे प्रभू यिशु मसीही पर विश्वास करना चाहिए, और अब देखो, मैं आत्मा में बंधा हुआ यरुश्लेम्द को जाता हूँ, और नहीं जानता कि वहां मुझ पर क्या-क्या बीतेगा, केवल यह कि पवित्र आत्मा हर नगर में गवाही दे देकर मुझसे कहता है, कि बंधन और प्लेश तेले लिए तैयार है, वरन तुमाए अपने प्राण को कुछ नहीं समझता, कि उसे प्रिये जान। वरन ये कि मैं अपनी दोड़ को और उस सेवकाई को पूरी करूँ, जो मैंने परमेश्वर के अनुग्रह के सू समाचार पर गवाही देने के लिए प्रभु येश्यू से पाई है। और अब देखो, मैं जानता हूँ कि तुम सब जिन में मैं परमेश्वर के रज्ज का प्रचार करता फिरा, मेरा मूँ फिर ना देखोगे। इसलिए मैं आज के दिन तुम से गवाही देकर कहता हूँ कि मैं सब के लोहू से निर्दोश हूँ, क्योंकि मैं परमेश्वर की सारी मंसा को तुम्हें पूरी रीती से बताने से ना जिचका, इसलिए अपनी और पूरे जुन्ड की चौक्सी करो, जिसमें पवित रात्मा ने तुम्हें अध्यक्ष ठहराया है, कि तुम परमेश्वर की कली सिया की रखवाली करो, जिसे उसने अपने लोहू से मोल लिया है, मैं जानता हूँ कि मेरे चाने के बाद फारने वाले भेड़िये तुम में आएंगे, जो जुन्ड को ना छोड़ेंगे, तुम्हारे ही बीच में से भी ऐसे ऐसे मनुष्य उठ जो चेलों को अपने पीछे खींच लेने के लिए डेढ़ी मेढ़ी बाते कहेंगे, इसलिए जाते रहो और स्परन करो कि मैंने तीन वर्ष तक राद दिन आसू बहा बहा कर हर एक को चनावती देना ना छोड़ा, पर अब मैं तुम्हें परमेश्वर को और उसके अनुग् जान्दी सोने या कपड़े का लालच नहीं किया, तुम आप ही जानते हो कि इनी हाथों ने मेरी और मेरे साथियों की आवश्यक्ताइं पूरी की, मैंने तुम्हें सब कुछ करके दिखाया कि इस रीती से परिश्रम करते हुए निर्बलों को संभालना और प्रभु की बातें स्परन रखना अवश्य है कि प्रुस्ट ने आप ही कहा है कि लेने से देना धन्य है। ये कहकर उसने घुटने टेके और उन सब के साथ प्रार्थना की। तब वे सब बहुत रोए और पॉलुस के गले में लिपट कर उसे चूमने लगे। वे विशेश करके इस बात का शोक करते थे जो उसने कही थी कि तुम मेरा मूँ फिर ना देखोगे। और उन्होंने उसे जहाज तक पहुंचाया। सीधे मार्ग से कोस में आये और दूसरे दिन रुदूस में और वहां से पत्रा में और एक जहाज फीनी के को जाता हुआ मिला और उस पर चड़ कर उसे खोल दिया। जब कुपरुस दिखाई दिया तो हमने उसे बाएं हाथ छोड़ा और सूरिया को चल कर सूर में क्योंकि वहां जहाज का बोज उथारना था और चेलों को पाकर हम वहां साथ दिन तक रहें। अपने घर लोट गए। तब हम सूर से जल यात्रा पूरी करके पतुले मेस में पहुचें और भाईयों को नमस्कार करके उनके साथ एक दिन रहें। दूसरे दिन हम बहां से चल कर केसरिया में आए। और फिलिपुस सुस्समाचार प्रचारक के घर में जो सातों में से एक था जाकर उसके यहां रहे। उसकी चार कुवारी पुत्रियां थी जो भविश्य द्वानी करती थी। जब हम बहां बहुत दिन रह चुके तो अगबुस नाम एक भविश्य द्युक्ता यहूदिया से आया। उसने हमारे पास आकर पॉलुस का पठका लिया और अपने हाथ पाउं बांध कर कहा। पवित्र आत्मा ये कहता है कि जिस मनुष्य का ये पठका है उसको यरुशलेम में यहूदी इसी रीती से बांधेंगे और अन्य जातियों के हाथ में सौपेंगे। जब ये बाते सुनी तो हम और वहा के लोगों ने उससे बिनिती की कि ये यरुशलेम को ना जाया। परंतु पॉलुस ने उत्तर दिया कि तुम क्या करते हो कि रो रोकर मेरा मन तोड़ते हो। मैं तो प्रभू ये शु के नाम के लिए यरुशलेम में ना केवल बांधे जाने ही के लिए वरन मरने के लिए भी तैयार हूँ। जब उसने नामाना तो हम ये कहकर चुप हो गए कि प्रभू के इच्छा पूरी हो। उन दिनों के बाद हम बांध च्छान्द कर यरुशलेम को चल दिये। केसरिया के भी कितने चेले हमारे साथ हो लिये। और मनासोन नाम कुपरुस के एक पुराने चेले को साथ ले आए कि हम उसके यहां टिकें। जब हम यरुशलेम में पहुँचे तो भाई बड़े आनंद के साथ हमसे मिले। दूसरे दिन पॉलूस हमें लेकर याकूप के पास गया। जहां सब प्राचीन इकठे थे। तब उसने उन्हें नमस्कार करके जो जो काम परमेश्वर ने उसकी सेवकाई के द्वारा अन्य जातियों में किये थे। एक एक करके सब बताए। उन्होंने ये सुनकर परमेश्वर की महिमा की। फिर उससे कहा हे भाई तू देखता है कि यहुदियों में से कई हजार ने विश्वास किया और सब व्यवस्था के लिए धून लगाए हैं और उनको तेरे विशय में सिखाया गया है कि तू अन्य जातियों में रहने वाले यहुदियों को मूसा से फिर जाने को सिखाता है और कहता है कि ना अपने बच्चों का खत्ना कराओं और ना रितियों पर चलो। सो क्या किया जाएं। लोग अवश्य सुनेंगे कि तू आया है। इसलिए जो हम तुझ से कहते हैं रुखकर हमारी यहां चार मनुश्य हैं जिनोंने मननत मानी हैं। उन्हें लेकर उनके साथ अपने आप को शुद कर और उनके लिए खर्चा दे कि वे सिर मुणाएं। तब सब जान लेंगे कि जो बाते उन्हें तेरे विशय में सिखाए गई उनकी कुछ जड़ नहीं हैं। परंतु तु आप भी व्यवस्था को मान कर उसके अनुसार चलता है। परंतु उन अन्य जातियों के विशय में जिनोंने विश्वास किया हैं। हमने यह निर्नय करके लिख भीजा है कि वे मूर्तों के सामने बली की हुए मास से और लोहू से और गला घोटे हुँँ के मास से और वेविचार से बचे रहें। तब पॉलुस उन मनुश्यों को लेकर और दूसरे दिन उनके साथ शुद्ध होकर मंदिर गया। और बता दिया कि शुद्ध होने के दिन अर्थात उनमें से हर एक के लिए चड़ावा चड़ाए जाने तक के दिन का पूरे होंगे। जब वे साथ दिन पूरे होने पर थे तो आसिया के यहुदियों ने पॉलुस को मंदिर में देखकर सब लोगों को उसकाया। और यूँच चिला कर उसको पकड़ लिया कि यह इस्राएलियों सहायता करो यह वही मनुष्य है जो लोगों के और व्यवस्था के और इस्थान के विरोध में हर जगा सब लोगों को सिखाता है। जना तक के युनानियों को भी मंदिर में लाकर उसने इस पवित्र स्थान को अपवित्र किया है। बंद किये गए। जब वे उसे मार डालना चाहते थे तो पल्टन के सरदार को संदेश पहुचा कि सारे यरुशले में कोला हल मच रहा है। तब वो तुरंत सिपाहियों और सुवेदारों को लेकर उनके पास नीचे दोड़ाया। और उन्हों ने पल्टन के सरदार को और सिपाहियों को देखकर पॉलुस को मारने पीठने से हाथ उठाया। तब पल्टन के सरदार ने पास आकर उसे पकड़ लिया और दो जंजीरों से बांधने की आग्या देकर पूछने लगा। ये कौन है और इसने क्या किया है। परंतु भीड में से कोई कुछ और कोई कुछ चिलाते रहे। और जब हुलड के मारे ठीक सचाई ना जान सका तो उसे गड में ले जाने की आग्या थी। जब वो सीड़ी पर पहुचा तो ऐसा हुआ कि भीड के दबाग के मारे सिपाहियों को उसे उठा कर ले जाना पड़ा। क्योंकि लोगों की भीड ये चिलाती हुई उसके पीछे पड़ी कि उसका अंत कर दो। जब वे पॉलूस को गड में ले जाने पर थे तो उसने पल्टन के सरदार से कहा। उसने कहा क्या तु युनानी जानता है क्या तु वे मिस्री नहीं जो इन दिनों से पहले बलवाई बना कर चार हजार कटार बंद लोगों को जंगल में ले गया। पॉलूस ने कहा मैं तो तरसुस का यहुदी मनुष्य हूं किली किया कि प्रसिध नगर का निवासी हूं और मैं तुझ से विनती करता हूं कि मुझे लोगों से बाते करने दे। जब उसने आग्या दी तो पॉलूस ने सीड़ी पर खड़े होकर लोगों को हाथ से सैन किया। जब विचुप हो गए तो वो इबरानी भाशा में बोलने लगा कि अध्याय बाईस हे भाईयो और पितरो मेरा प्रत्युत्तर सुनो जो मैं अब तुम्हारे सामने कहता हूं। वे ये सुनकर कि वो हमसे इबरानी भाशा में बोलता है और भी चुप रहें। तब उसने कहा मैं तो यहुदी मनुश्य हूँ जो किली किया के तरसुस में जन्वा परन्तु इस नगर में गमलीयल के पाउं के पास बैठकर पढ़ाया गया। और बाप दादों की वेवस्था की ठीक रीती पर सिखाया गया। और परमेश्वर के लिए ऐसी धुन लगाये था जैसे तुम सवाज लगाये हो। और मैंने पुरुष और इस्त्री दोनों को बांद बांद कर और बंदी ग्रही में डाल डाल कर इस पंत को यहां तक सताया कि उन्हें मरवा भी डाला। इस बात के लिए महायाजाक और सब पुरन ये गवाँ हैं कि उनमें से मैं भाईयों के नाम पर चुठियां लेकर दमिश्क को चला जा रहा था। कि जो वहां हों उन्हें भी दंड दिलाने के लिए बांद कर यरुष लेम मिलाऊं। जब मैं चलते चलते दमिश्क के निकट पहुचा तो ऐसा हुआ कि दोपहर के लगभगे का एक एक बड़ी ज्योती आकाश से मेरे चारो और चमकी और मैं भूमी पर गिर पड़ा। और ये शब्द सुना, हे शाउल, हे शाउल, तु मुझे क्यों सताता है। मैंने उत्तर दिया, हे प्रभू तु कौन है। उसने मुझ से कहा, मैं यिशू नासरी हूँ जिसे तु सताता है। और मेरे साथियों ने ज्योती तु देखी, परंतु जो मुझ से बोलता था उसका शब्द ना सुना। तब मैंने कहा, हे प्रभू मैं क्या करूँ। प्रभू ने मुझ से कहा, उठकर दमिश्क में जा और जो कुछ तेरे करने के लिए ठहराया गया है, वहां तुझ से सब कह दिया जाएका। जब उस जियोती के तेच के मारे मुझे कुछ दिखाई ना दिया, तो मैं अपने साथियों के हाथ पक्ड़े हुए दमिश्क में आया। हनन यहा नाम का व्यवस्था के अनुसार एक भक्त मनुश्य, जो वहां के रहने वाले सब यहूदियों में सुना था मेरे पास आया। और खड़ा होकर मुझसे कहा, ए भाई शाउल फिर देखने लग, उसी खड़ी मेरे नेत्र खुल गए और मैंने उसे देखा। तब उसने कहा, हमारे बादों के परमेश्वर ने तुझे इसलिए ठहराया है कि तू उसकी इच्छा को जाने, और उस धर देखी और सुनी है, अब क्यों देर करता है, उट पफ्तिसमा ले। और उसका नाम लेकर अपने पापों को धोडाल। जब मैं फिर यरुशलेम में आकर मंदिर में प्रार्थना कर रहा था, तो बेसुध हो गया, और उसको देखा कि मुझसे कहता है, चल्दी करके यरुश पास करने वालों को बंदी क्रीह में डालता, और जगे जगे आराध नालए में पिटवाता था, जब तेरे गवाह इस थिफ्नुस का लोहू बहाया जा रहा था, तब मैं भी वहां खड़ा था, और इस बात में सहमत था, और उसके घातकों के कपड़ों की रखवाली करता और उसने मुझसे कहा, चला जा, क्योंकि मैं तुझे अन्ने जातियों के पास दूर दूर भेजूंगा। वे इस बात तक उसकी सुनते रहें, तब उचे शब्द से चिलाए कि ऐसे मनुष्य का अंत करो, उसका जीवित रहना उचित रही। जब वे चिलाते और कपड़े और आकाश में धूर उड़ाते थे, तो पल्टन के सुबेदार ने कहा, कि इसे गड़ में ले जाओ, और गोड़े मार कर जाचो, कि मैं जानूं कि लोग किस कारण उसके विरोध में ऐसे चला रहे हैं। जब उन्होंने उसे तसमों से बांधा, तो पॉलुस ने उस सुबे सुबेदार ने ये सुनकर पल्टन के सरदार के पास जाकर कहा, तू ये क्या करता है, ये तो रोमी मनुष्य है। तब पल्टन के सरदार ने उसके पास आकर कहा, मुझे बता, क्या तू रोमी है। उसने कहा, ये सुनकर पल्टन के सरदार ने कहा, कि मैंने रोमी होने का जन्म से ही रोमी हूँ। जन्म से खड़ा कर दिया। महायाजक ने उनको जो उसके पास खड़े थे उसके मुँपर थपड मारने की आग्या दी। तब पॉलुस ने उससे कहा। जो पास खड़े थे उन्होंने कहा। पॉलुस ने कहा। हे भाईयों मैं नहीं जानता था कि ये महायाजक है क्योंकि लिखा है कि अपने लोगों के प्रधान को पुरा ना कहे। तब पॉलुस ने ये जानकर कि कितने सदूकी और कितने फरीसी हैं। सभा मैं पुकार कर कहा। हे भाईयों मैं फरीसी और फरीसीयों के वंच का। मरे हूँ की आशा और पुनरुत्थान के विशय में मेरा मुकदमा हो रहा है। जब उसने ये बात कही तो फरीसीयों और सदूकियों में जगड़ा होने लगा। और सभा मैं फूट पड़ गई। क्योंकि सदूकियों तो ये कहते हैं कि ना पुनरुत्थान है ना स्वर्गदूत और ना आत्मा है। परन्तु फरीसी दोनों मानते हैं। तब बड़ा हल्ला मचा। और कितने शास्त्री जो फरीसीयों के दलके थे उठकर यू कहकर जगड़ने लगे कि हम इस मनुष्य में कुछ बुराई नहीं पाते। और यदि कोई आत्मा ये स्वर्ग दूत उससे बोला है तो फिर क्या। जब बहुत जगड़ा हुआ तो पल्टन के सरदार ने इस दरसे कि वो पॉलुस के टुकड़े टुकड़े ना कर डालें पल्टन को आगया दी कि उतर कर उसको उनके बीच में से बर्बस निकालो और गड़ में ले आओ। उसी रात प्रभु ने उसके पास आखड़े होकर कहा। जब दिन हुआ तो यहूदियों ने एका किया और शपत खाई के जिन्होंने आपस में ये शपत खाई थी वे चालिस जनों के उपर थे। उन्होंने महायाजकों और पुर्नियों के पास आकर कहा हमने ये ठाना है कि जब तक हम पॉलुस को मार ना डालें तब तक यदि कुछ चकहे भी तो हम पर दिकार पर दिकार है। इसलिए अब बहासबा समेत पल्टन के सदार को समझाओ कि उसे तुम्हारे पास ले आए। मानो कि तुम उसके विशे में और भी ठीक जाच करना चाहते हो और हम उसके पहुचने से पहले ही उसे मार डालने के लिए तयार रहेंगे। और पॉलुस के भांजे ने सुना कि वे उसकी घात में हैं तो गड़ में जाकर पॉलुस को संदेश दिया। पॉलुस ने सुबेदारों में से एक को अपने पास बुला कर कहा। इस जवान को पल्टन के सरदार के पास ले जाओ। ये उससे कुछ कहना चाहता है। तो उसने उसको पल्टन के सर्दार के पास ले जाकर कहा। पॉल्टन के सर्दार ने उसका हाथ पकड़ कर और अलग ले जाकर पूछा। मुझसे क्या कहना चाता है। उसने कहा यहुदियों ने एका किया है कि तुझसे बिंती करे। कि कल पॉलुस को महासभा में लाए, मानो तु और ठीक से उसकी जांच करना चाहता है, परन्तु उनकी मत मानना, क्योंकि उनमें से चालिज की उपर मनुष्य उसकी घात में हैं, जिन्होंने यह ठान लिया है, कि जब तक हम पॉलुस को मार न डाले, तब तक खाएं पियें, तो हम पर धिकार और अभी वी तयार है, और तेरे वचन की आस देख रहे हैं, तब पल्टन के सरदार ने जवान को ये आग्या देकर विदा किया, कि किसी से ना कहना कि तूने मुझको ये बातें बताई हैं, और दो सुविदारों को बुला कर कहा, उसने इस प्रकार की चिठ्थी भी लिखी, महा प्रतापी, फैलिक्स हाकिम को क्लाओदियस लूसियास का नमश्कार, इस मनिश्यों को यहुदियों ने पकाड़ कर मार डालना चाहा, परन्तु जब मैंने जाना कि रोमी हैं, तो पल्टन लेकर छोड़ा लाया, और मैं जानना चाहता था, कि वे उस पर किस कारण दोश लगाते हैं, इसलिए उसे उनकी महा सवा में ले गया, तब मैंने जान लिया, कि वे अपनी विवस्था के विवादों के विशे में उस पर दोश लगाते हैं, परन्तु मार डाले जाने या बांधे जाने के योग्ये उसमें कोई दोश नहीं और जब मुझे बताया गया कि वे इस मनिश्य की घात में लगे हैं तो मैंने तुरंत उसको तेरे पास भेज दिया और मुद्धियों को भी आज्या दी कि तेरे सामने उस पर नालिश करें सो जैसे सिपाहियों को आग्या दी गई थी वैसे ही पॉलुस को लेकर रातो रात अंति पत्रिस में लाएं दूसरे दिनवे सवारों को उसके साथ जाने के लिए छोड़ कर आप घर को लोटें उन्होंने केसरिया में पहुँचकर हाकिम को चिठी दी और पॉलुस को भी उसक किस देश का है और जब जान लिया कि किल्किया का है तो उससे कहा जब तेरे मुद्दई भी आएंगे तो मैं तेरा मुकद्मा करूंगा और उसने उसे हेरो देश के किले में पहरे में रखने की आग्या दी पांच दिन के बाद हनन याय महायाजक कई पुरनियों और तिर्तुलुस नाम किसी वकील को साथ लेकर आया उन्होंने हाकिम के सामने पॉलुस पर नालिश की जब वो बुलाया गया तो तिर्तुलुस उस पर दोश लगा कर कहने लगा के हे महा प्रतापी फेलिक्स तेरे द्वारा हमें जो बड़ा कुशल होता है तेरे प्रबंध से इस जाती के लिए कितनी बुराया सुधरती जाती है इसको हम हर जगे और हर प्रकार से धन्यवात के साथ मानते हैं परंतो इसलिए कि तुझे और दुख नहीं देना चाहते मैं तुझसे विनती करता हूँ कि कृपा करके हमारी दो एक बातें सुन ले क्योंकि हमने इस मनुष्य को उपद्रवी और जगत के सारे यहूदियों में बलवा कराने वाला और नासरीयों के कुपंत का मुखिया प यहूदियों ने भी उसका साथ दे कर कहा बातें इसी प्रकार के हैं जब हाकिम ने पॉलुस को बोलने के लिए सैन किया तो उसने उत्तर दिया मैं यह जानकर कि तो बहुत वर्ष्यों से इस चाती का न्याय करता है आनंद से अपना प्रत्युत्तर देता है तो आप जान सकता है कि जब से मैं यरुशलेम में भजन करने को आया मुझे बारा दिन से उपर नहीं और उन्होंने मुझे ना मंदिर में ना सभा के घरों में ना नगर में किसी से विवात करते या भी लगाते पाया और ना तो वे उन बातों को जिनका वे अब मुझे पर दोश लगाते हैं तेरे सामने सच ठहरा सकते हैं परन्तु ये मैं तेरे सामने मान लेता हूँ कि जिस पंथ को वे कुपंथ कहते हैं उसी की रीती पर मैं अपन जो वे आप भी रखते हैं कि धर्मी और अधर्मी दोनों का जी उठना होका इस से मैं आप भी यतन करता हूँ कि परमेश्वर की और मनुश्यों की और मेरा विवेक सधा निर्दोश रहे बहुत वर्ष्यों के बाद मैं अपने लोगों को दान पहुँचाने और भीट चढ़ाने आया था उन्होंने मुझे मंदर में शुध दशा में बिना भीड के साथ और बिना दंगा करते हुए इस काम में पाया हाँ आसिया के कई यहुदी थे उनको उचित था कि यदि मेरे विरोध में उनकी कोई बात हो तो यहां तेरे सामने आकर मुझ पर दोश लगाते या या आप ही कहें कि जब मैं महासभा के सामने खड़ा था तो उन्होंने मुझे में कौन सा अपरात पाया इस एक बात कुछ हो जो मैंने उनके बीच में खड़े होकर पुकार कर कहा था कि मरे हुओं के जी उचने के विशे में आज मेरा तुम्हारे सामने मुकदमा हो रहा है फैलिक्स ने जो इस पंथ की बातें ठीक ठीक जानता था उन्हें ये कहकर टाल दिया कि जब पल्टन का सरदार लूसियास आएगा तो तुम्हारी बात का निर्णे करूंगा और सूबेदार को अग्या दी कि पॉल उसको सुक से रख कर रखवाली करना और उसके मित्रों में से किसी को भी उसकी सेवा करने से न रोकना कितने दिनों के बाद फैलिक्स अपनी पतनी दुरुसिल्ला को जो यहूदनी थी साथ लेकर आया और पॉलुस को बुलुआ कर उस विश्वास के विशे में जो मसी यिशू पर है उससे सुना और जब वो धर्म और सैयम और आने वाले नयाय की चर्चा करता था तो फैलिक्स ने भयमान होकर उत्तर दिया कि अभी तुझा अवसर पाकर मैं तुझे फिर बुलाओंगा उसे पॉलुस से कुछ रुपए मिलने की भी आज थी इसलिए और भी बुला बुला कर उससे बातें किया करता परन्तु जब दो वर्ष बीत गए तो पुर्कियूस फैस्तुस फैलिक्स की जगह पर आया और फैलिक्स यहूदियों को खुश करने की इच्छा से पॉलुस को बंधुआ छोड़ गया पच्चीसवा अध्याए फैस्तुस उस प्रांत में पहुँच कर तीन दिन के बाद केसरिया से यरुशलेम को गया तब महायाजकों ने और यहूदियों के बड़े लोगों ने उसके सामने पॉलुस की नालिश की और उससे विनती करके उसके विरुद में ये वर चाहा कि वो उसे यरुशलेम में बुलवाए क्योंकि वे उसे रास्ते ही में मार डालने की घात लगाए हुए थे फिस तुस ने उत्तर दिया कि पॉलुस कैसरिया में पहरे में है और मैं आप जल्दी वहाँ जाऊंगा फिर कहा तुम में जो अधिकार रखते हैं वे साथ चलें और यदि इस मनुश्य ने कुछ अनुचित काम किया है तो उस पर दोश लगाएं और उनके बीच कोई आठ दस दिन रहकर वो केसरिया गया और दूसरे दिन न्याय आसन पर बैठकर पॉलुस के लाने की आज्या दी जब वो आया तो जो यहूदी यरुशलेम से आये थे उन्होंने आसपास खड़े होकर उस पर बहुतेरे भारी दोश लगाएं जिनका प् पॉलुस ने उत्तर दिया कि मैने ना तो यहूदियों की व्यवस्ता का और ना मंदिर का और ना कैसर का कुछ अपरात किया है। तब फेस्तुस ने यहुदियों को खुश करने की इच्छा से पॉलुस को उत्तर दिया क्या तू चाहता है कि येरुशलम को जाएं और वहां मेरे सामने तेरा ये मुकदमा तै किया जाएं पॉलुस ने कहा मैं कैसर के नियाय आसन के सामने खड़ा हूँ मेरे मुकदमे का यही फैसला होना चाहिए जैसा तू अच्छी तरह जानता है यहुदियों का मैंने कुछ अपराद नहीं किया यदि अपरादी हूँ और मार डाले जाने योग ये कोई काम किया है तो बरने से नहीं डिम करता परन्त जिन बातों का ये मुझ पर दोश लगाते हैं यदि उन में से कोई बात सचना ठहरे तो कोई मुझे उनके हाथ नहीं सौप सकता मैं कैसर की दोहाई देता हूँ तब फेस्तुस ने मंत्रियों की सभा के साथ बाते करके उत्तर दिया तू ने कैसर की दोहाई दी है तू कैसर के पास जाएगा और कुछ दिन बीथने के बाद अगरिपा राजा और बिरनी के ने केसरिया में आकर फेस्तुस से भेट की और उनसे बहुत दिन वहाँ रहने के बाद फेस्तुस ने पॉलुस की कथा राजा को बताई कि एक मनुष्य है जिसे फैलिक्स बंदुआ छोड़ गया है। जब मैं येरुशिलम में था तो ये महायजक और यहुदियों के पुर्णियों ने उसकी नालिश की और चाहा कि उस पर दंड की आग्या दी जाए। परंतु मैंने उनको उतर दिया कि रोमियों की ये रिती नहीं कि किसी मनुष्य को डंड के लिए सौम दें। जब तक मुद्धालय को अपने मुद्धईयों के आमने सामने खड़े होकर दोश की उतर देने का अफसर ना मिले। सो जब वे यहें खटे हुए तो मैंने कुछ देर ना की परंतु दूसरे ही दिन नियाय आसन पर बैठकर उ उस मनुष्य को लाने की आग्या दी। जब उसके मुद्धई खड़े हुए तो उन्होंने ऐसी बुरी बातों का दोश नहीं लगाया जैसा मैं समझता था। परंतु अपने मत के और येश्विनाब किसी मनुष्य के विशे में जो मर गया था। और पॉलूस उसको जीवि परंतु जब पॉलूस से दोहाई दी कि मेरे मुकदमे का फैसला महराजादी राज की यहाँ हो तो मैंने आग्या दी कि जब तक उसे कैसर के पास ना भीजूं उसकी रखवाली की जाए। जब अग्रिपा ने फेस्तुस से कहा मैं भी उस मनुष्य की सुनना चाहता हूं। उसने कहा तू कल सुन लेगा। सो दूसरे दिन जब अग्रिपा और बिर्नी के बड़ी धूम धाम से आकर पल्टन के सरदारों और नगर के बड़े लोगों के साथ दरबार में पहुचे तो फेस्तुस ने आग्या दी कि वे पॉलूस को ले आए। फेस्तुस ने कहा हे महराजा ग्रिपा और हे सब मनुश्यों जो यहां हमारे साथ हो तुम इस मनुश्य को देखते हो जिसके विशे में सारी यहुदियों ने यरुशलम में और यहां भी चिला चिला कर मुझसे बिंती की कि इसका जीवित रहना कुछ इत नहीं है। परंतु मैंने जान लिया कि उसने ऐसा कुछ नहीं किया कि मार डाला जाए। और जबकि उसने आप ही महराजा दिराज की दोहाई दी तो मैंने उसे भेजने का उपाय निकाला। परंतु मैंने उसके विशे में कोई ठीक बात नहीं पाई कि अपने स्वामी के पास लिखू। इसलिए मैं उसे तुम्हारे सामने और विशेश करके हे महराजा अगरिपा तेरे सामने लाया हूँ कि जाचने के बाद मुझे कुछ लिखने को मिले। क्योंकि बंधुए को भेजना और जो दोश उस पर लगाए गए उन्हें ना बताना मुझे व्यर्थ समझ पड़ता है। कि बोलने की आग गया है। तब पॉलिस हाथ बढ़ाकर उत्तर देने लगा कि हे राजा गृपा चितनी बातों का यहुदी मुझ पर दोश लगाते हैं आज तेरे सामने उनका उत्तर देने में मैं अपने को धन्य समझता हूँ। विशेश करके इसलिए कि तू यहुदीयों के सब व्यवहारों और विवादों को जानता है। सो मैं विनिती करता हूँ धीरत से मेरी सुन ले। चैसा मेरा चाल चलन आरंभ से अपनी जाती के बीच और यरुशलेम में था। यह सब यहुदी जानते हैं वे यदि गवाही देना चाहें तो आरंभ से मुझे पहचानते हैं कि मैं फरीसी होकर अपने धर्म के सबसे खरे पंथ के अनुसार चला। और अब उस प्रतिग्या की आशा के कारण चो परमेश्वर ने हमारे बाब तादों से की थी मुझ पर मुकदमा चल रहा है। उसी प्रतिग्या के पूरे होने की आशा लगाय हुए हमारे बारों गोत्र अपने सारे मंद से रात दिन परमेश्वर की सेवा करते आए है हे राजा इसी आशा के विशय में यहूदी मुझे पर दोश लगाते है जबकि परमेश्वर मरे हूँ को जिलाता है तो तुम्हारे यहां यह बात क्यों विश्वास के योगे नहीं समझी जाती मैंने भी समझा था कि यशू नासरी के नाम के विरोध में मुझे बहुत कुछ करना चाहिए और मैंने यरूशले में ऐसा ही किया और महायाजकों से अधिकार पाकर बहुत से पवित्र लोगों को बंदीग्री में डाला और जब विमार डाले जाते थे तो मैं भी उनके विरोध में अपनी समती देता था और हर आराधनाले में मैं उन्हें ताड़ना दिला दिला कर यशू की निंदा करवाता था यहां तक कि क्रोध के मारे ऐसा पागल हो गया कि बाहर के नगरों में भी जाकर उन्हें सताता था इसी धुन में जब मैं महायाजकों से अधिकार और परवाना लेकर दमिश्क को जा रहा था तो हे राजा मार्ग में दुपहर के समय मैंने आकाश से सूर के तेज से भी बढ़कर एक जियोती अपने और साथ चलने वालों के चारो और चमकती हुई देखी और जब हम सब भूमी पर गिर पड़े तो मैंने ब्रानी भाशा में मुझसे कहते हुए ये शब्द सुना परन्तु तो उट अपने पाउं पर खड़ा हो क्योंकि मैंने तुझे इसलिए दर्शन दिया है कि तुझे उन बातों का भी सेवक और गभा ठहराऊं जो तुने देखी है और उनका भी जिनके लिए मैं तुझे दर्शन दूँगा और मैं तुझे तेरे लोगों से और अन्य जातियों से बचाता रहूंगा जिनके पास मैं अब तुझे इसलिए भेशता हूं कि तो उनकी आँखे खोले कि वे अंधकार से जियोती की और और शैतान के अधिकार से परमेश्वर की और फिरें कि पापों की किशमा और उन लोगों के साथ जो मुझे पर विश्वास करने से पवित्र किये गए हैं मिरास पाएं सुहे राजा गृपपा मैंनों स्वर्गिय दर्शन की बात ना टाली परंतु पहले दमिश्व के फिर यरुश्लेम के रहने वालों को तब यहूदिया के सारे देश में और अन्य जातियों को समझाता रहा कि मन फिराव और परमेश्वर की और फिर मन फिराव के योग्य काम करो इन बातों के कारण यहूदी मुझे मंदिर में पकड़ कर बार डालने का यत्म करते थे सो परमेश्वर की साहेता से मैं आज तक बना हूँ और छोटे बड़े सभी के सामने का वाही देता हूँ और उन बातों को छोड कुछ नहीं कहता जो भविश्य द्वक्त्वाव और मुसा ने भी कहा कि होने वाली हैं कि मसीह को दुख उठाना होगा और वही सबसे पहले मरे हुओं में से जी उठकर हमारे लोगों में और अन्य जातियों में जियोती का प्रचार करेगा जब वो इस रीती से उत्तर दे रहा था तो फेस्तुस ने उंचे शब्द से कहा हे पालूस तू पागल है बहुत विद्या ने तुझे पागल कर दिया है परंतु उसने कहा हे महाप्रतापी फेस्तुस मैं पागल नहीं परंतु सच्चाई और बुद्धी की बाते कहता राजा भी जिसके सामने मैं निडर होकर बोल रहा हूँ ये बाते जानता है और मुझे प्रतीती है कि इन बातों में से कोई उससे छिपी नहीं क्योंकि ये घटना तो कोने में नहीं हुई है ए राजा अग्रिपा क्या तु भविश्य द्रक्वाओं की प्रतीती करता है हाँ मैं जानता हूँ कि तू प्रतीती करता है तब अग्रिपा ने पॉलुस से कहा तू थोड़े ही समझाने से मुझे मसीही बनाना चाहता है पॉलुस ने कहा परमेश्वर से मेरी प्रात्रा ये है कि क्या थोड़े में, क्या बहुत में केवल तू ही नहीं, परन्तु जितने लोग आज मेरी सुनते हैं, इन बंधनों को छोड़ वे मेरे समान हो जाएं। तब राजा और हाकिम और बिर्नी के और उनके साथ बैठने वाले उठ खड़े हुए। और अलग जाकर आपस में कहने लगे, ये मनुष्य ऐसा तो कुछ नहीं करता, जो म्रत्यू या बंधन की योगे हो। अगरिपा ने फेस्तुस से कहा, यदि ये मनुष्य कैसर की ना देता, तो छूट सकता था। युलियूस नाम ऑगुस्तुस के पल्टन के एक सूबेदार के हाथ सोब दिया। और अद्रमुत्तियूम के एक जहाज पर जो आसिया के किनारे की जगों में जाने पर था, चड़कर हमने उसे खोल दिया। और अरिस्तर खुस नाम थिसलूनिके का एक मकिदूनी हमारे दूसरे दिन हमने सैदा में लंगर डाला और युलियूस ने पॉलूस पर किरपा करके उसे मित्रों के यहां जाने दिया के उसका सतकार किया जाए। वहां से जहाज खोल कर हवा विरुद होने के कारण हम कुप्रूस की आड में होकर चले। और किलिकिया और पमफूलिया क निकट के समुद्र में होकर लूसिया के मूरा में उत्रे। बहा सूबेदार को सिकंद्रिया का एक जहाज इतालिया जाता हुआ मिला। और उसने हमें उस पर चढ़ा दिया। और जब हम बहुत दिनों तक धीरे धीरे चल कर कठिंता से कनिदूस के सामने पहुँचे तो इ पॉलुस के किनारे किनारे कठिंता से चल कर शुब लंगर बारी नाम एक जगह पहुँचे जहां से लस्या नगर निकट था। जब बहुत दिन बीद गए और जल यात्रा में जोखिम इसलिए होती थी कि उपवास के दिन अब भी चुके थी। तो पॉलुस ने उन्हें य जान पड़ता है कि इस यात्रा में विपत्ती और बहुत हानी ना केवल माल और जहाज को वरन हमारे प्राणों को भी होने वाली है। परंतु सुबेदार ने पॉलुस की बातों में माजी और जहाज के स्वामी की बढ़कर मानी और वो बंदर स्थान जाड़ा काटने के ल एक बंदर स्थान है जो दखिन पश्चिम और उत्तर पश्चिम की ओर खुलता है। जब कुछ-कुछ दखिनी हवा बहने लगी तो ये समझ कर कि हमारा मतलब पूरा हो गया लंगर उठाया और किनारा धरे हुए क्रेते के पास से जाने लगे। परंतु थोड़ी देर में वहां से एक बड़ी आधी उठी जो यूरकुलीन कहलाती है। जब ये जहाज पर लगी तब वो हवा के सामने ठैर ना सका। सो हमने उसे बहने दिया और इसी तरह बहते हुए चले गए। तब कौदा नाम एक छोटे से टापू की आड में बहते बहते हम कठिनता से डोंग दोर बालू पर टिक जाने के भैसे बाल और समान उतार कर बहते हुए चले गए। और जब हमने आधी से बहुत हिचकोले और धक्के खाए तो दूसरे दिन वे जहाज का माल फेकने लगे। और तीसरे दिन उन्होंने अपने हाथों से जहाज का समान फेक दिया। और जब बहुत दिनों तक ना सूरे ना तारे दिखाई दिये और बड़ी आधी चल रही थी तो अंत में हमारे बचने की सारी आशा जहती रही। जब वे बहुत उपवास कर चुके तो पॉलुस ने उनके बीच में खड़ा होकर कहा। ये लोगों चाहिए था कि तुम मेरी बात मानकर क्रेते से ना जहाज खोलते और ना ये वेपत वहानी उठाते। परन्तो अब मैं तुम्हें समझाता हूँ कि डाढ़स बांतू क्योंकि तुम में से किसी के प्रांग की हानी ना होगी केवल जहाज की क्योंकि परमेश्वर जिसका मैं हूँ और जिसकी सेवा करता हूँ उसके स्वर्ग दूत ने आज रात मेरे पास आकर कहा ए पॉलोस मत डर तुझे कैसर के सामने खड़ा होना अवश्य है और देख परमेश्वर ने सब को जो तेरे साथ यात्रा करते हैं तुझे दिया है इसलिए है सज्जनों ड किसी टापू पर जाटिक ना होगा जब चौदमी रात हुई और हम अद्रिया समुद्र में टकराते फिरते थे तो आधी रात के निकट मलाहों ने अटकल से जाना कि हम किसी देश की निकट पहुँच रहे हैं और था लेकर उन्होंने बीस पुरसा गहरा पाया और थोड़ का होना मनाते रहें परन्तु जब मल्हा जहास पर से भागना चाहते थे और गलही से लंगर डालने के बहाने डोंगी समुद्र में उतार थे तो पॉलुस ने सुबेदार और सिपाईयों से कहा यदि वे जहास पर ना रहें तो तुम नहीं बच सकते तब सिपाईयों ने र बूखे रहे और कुछ भोजन न किया इसलिए तुम्हें समझाता हूँ कि कुछ खाल जिससे तुम्हारा बचाव हो क्योंकि तुम में से किसी के सिर का एक बाल भी न गिरेगा और ये कहकर उसने रोटी लेकर सब के सामने परमेश्वर का धन्यवाद किया और तोड़कर खाने हम सब मिलकर जहाज पर 276 जन थे जब वे भोजन करके त्रिप्त हुए तो गेहूं को समुद्र में फेंक कर जहाज हलका करने लगे जब बिहान हुआ तो उन्होंने उस देश को नहीं पहचाना परंतु एक खाड़ी देखी जिसका चौरस किनारा था और विचार किया कि पतवारों के बंधन खोल दिये और हवा के सामने अगला पाल चड़ा कर किनारी की ओर चले परंतु दो समुद्र के संगम की जगे पढ़कर उन्होंने जहाज को ठिकाया और गलही तो धक्का खाकर गड़ गई और ठल ना सकी परंतु पिछाडी लहरों के बल से तूटने ल अच्छा से उन्हें इस विचार से रोका और ये कहा कि जो तैर सकते हैं पहले कूद कर किनारे पर निकल जाएं और बाकी कोई पट्रों पर और कोई जहाज की और वस्तों के सहारे निकल जाएं और इस रीती से सब कोई भूमी पर बच निकले 28 जब हम बच निकले तो जाना कि ये टापूर मिलीते कहलाता है और उन जंगली लोगों ने हम पर अनूखी कृपा की क्योंकि मेहे के कारण जो बरस रहा था और जाड़े के कारण उन्होंने आग सुलगा कर हम सब को ठहरा है जब पॉलुस ने लकडियों का गठा बटोर कर आग पर रखा तो एक सांप आज पा कर निकला और उसके हाथ से लिपट गया जब उन जंगलीयों ने सांप को उसके हाथ में लटके हुए देखा तो आपस में कहा सचमुची ये मनुष्य हत्यारा है कि यद्यपी समुद्र से बच गया तो भी न्याईने जीवित रहने न दिया तब उसने सांप को आग में जड़क दिया और उसे कुछ हानी ना पहुची परंतु वे बाट चोहते थे कि वो सूच जाएगा या एका एक गिर के मर जाएगा परंतु जब वे बहुत देर तक देखते रहे और देखा कि उसका कुछ भी नहीं बिगड़ा तो और ही विचार कर कहा ये तो कोई देवता है उस जगह के आसपास पुबलियूस नाम उस टापू के प्रधान की भूमी थी उसने हमें अपने घर ले जाकर तीन दिन मित्रभाव से पहुनाई की पुबलियूस का पिता ज्वर और आव लहू से रोगी पड़ा था तो पुबलियूस ने उसके पास घर में जाकर प्रार्थना की और उस पर हाथ रखकर उसे चंगा किया जब ऐसा हुआ तो उस टापू के बाकी बिमार आए और चंगे किये गए और उन्होंने हमारा बहुत आदर किया और जब हम चलने लगे तो जो कुछ हमें अवश्य था जहाज पर रख दिया तीन महीने के बाद हम सिकंद्रिया के एक जहाज पर चल निकले जो उस टापू में जाडे भर रहा था और जिसका चिन दियुसकुरी था सुर्कूसा में लंगर डाल करके हम तीन दिन ठिके रहे वहाँ से हम घूम कर रेगियूस में आए और एक दिन के बाद दखनी हवा चली तब दूसरे दिन पुतियुली में आए वहाँ हमको भाई मिले और उनके कहने से हम उनके यहाँ साथ दिन तक रहे और इस रीती से रोम को चले, वहां से भाई हमारा समाचार सुनकर अप्यूस के चौक और तीन सराय तक हमारी भेट करने को निकल आए, जिने देखकर पॉलुस ने परमेश्वर का धन्यवाद किया और धांडस बांधा। जब हम रोम पहुँचे, तो पॉलुस को एक सिपाही के साथ, जो उसकी रखवाली करता था, अकेले रहने की आग्या हुई। जब यहुदी इसके विरोध में बोलने लगे, तो मुझे कैसर की दोहाई देनी पड़ी, ना ये कि मुझे अपने लोगों पर कोई दोश लगाना था, इसलिए मैंने तुमको बुलाया है कि तुम से मिलूं और बात चीत करूं, क्योंकि इस्राहिल की आशा के लिए मैं इस जंजीर से जखड़ा हुआ हूँ, उन्होंने उससे कहा, ना हमने तेरे विशे में यहुदियों से चिठिया पाई, और ना भाईयों में से किसी ने आकर तेरे विशे में कुछ बताया, और ना बुरा कहा, परंतु तेरा विचार क्या है, वही हम तुससे सुनना चाहते हैं क्योंकि हम जानते हैं कि हर जगा इस मत के विरोध में लोग बातें करते हैं तब उन्होंने उसके लिए एक दिन ठैराया और बहुत लोग उनके यहां इकठे हुए और वो परमेश्वर के राज्ये की गभाई देता हुआ और मूसा की विवस्था और भविश्य दुखताओं की पुस्तक से यिशू के विशे में समझा समझा कर भोर से सांज तक वर्णन करता रहा तब कितनों ने उन बातों को मान लिया और कितनों ने प्रतीतिना की जब आपस में एक मतना हुए तो पॉलुस के इस एक बात के कहने पर चले गए कि पवित्रात्मा ने यशा यहा के भविश्य दुखता के द्वारा तुम्हारे बाप दादों से अच्छा कहा कि जाकर इन लोगों से कहे कि सुनते तो रहोगे परंतु ना समझोगे और देखते तो रहोगे परंतु ना बुझोगे क्योंकि इन लोगों का मन मोटा और उनके कान भारी हो गए हैं और उन्होंने अपनी आँखें बंद की हैं ऐसा ना हो कि वे कभी आँखों से देखें और कानों से सुनें और मन से समझें और फिरें और मैं उन्हें चंगा करूँ जब उसने ये कहा तो यहुदी आपस में बहुत विबाद करने लगे और वहां से चले गए और वो पूरे दो वर्ष अपने भाड़े के घर में रहा और जो उसके पास आते थे उन सबसे मिलता रहा और बिना रोक टोक बहुत निडर होकर परमेश्वर के राज्ये का प्रचार करता और प्रभू यीशु मसील की बातें सिखाता रहा